हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Amit Upadhyay, team CLC Sikar से। तो आज अपन शुरू करने जाते हैं दंगल टेस्ट सीरीज, जिसके अंतर्गत आपको 10 टेस्ट देने हैं, वो फुल सिलेबस पर आधारित होंगे। और इससे पहले हमने DCM कराया था, जिसके हर टॉपिक से हमने क्वेश्चन बनाए थे, वो टॉपिक वाइज सारा का सारा टेस्ट हुआ था आपका, जिसके अंदर आपको तेरह हजार प्लस हमने क्वेश्चन प्रोवाइड करा दिए। अगर आप उन क्वेश्चन को ढंग से आपने बहुत अच्छे से सॉल्व किया है, ईमानदारी से सॉल्व किया है, सबके सॉल्यूशन निकाले हैं और पेपर को अटेम्प्ट किया अच्छे से, तो डेफिनेटली आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता। अब जो टेस्ट सीरीज शुरू हुई है दंगल टेस्ट सीरीज, इसके अंदर आपको सारे के सारे पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट कवर करके क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, जो NEET में आने की फुल संभावना ही होती है, उसके आसपास ही क्वेश्चन आता है। जितने भी पॉसिबिलिटी थी क्वेश्चंस की कि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट की कॉन्सेप्ट को कंसिडर कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग हमने क्वेश्चंस बनाए जो आपको हम लोग इस दंगल के माध्यम से देना चाहेंगे। आपको 10 के 10 दंगल देने, शानदार रिवीजन हो जाएगा आपका, पूरा का पूरा सिलेबस आपकी ग्रेप्स में आ जाएगा और आपका सिलेक्शन आप 100% इंश्योर कर सकते हो with good rank and with good marks. Okay, तो गाइस आज अपन सोल्व करने जा रहे हैं दंगल का पहला पेपर। ओके, तो देखिए आप दंगल लिखा हुआ है, दंगल जीरो वन ऑब्लिक टेन लिखा हुआ है, 5 जुलाई 2022 आज की डेट है। और सब्जेक्ट जो अपन सोल्व करने जा रहे हैं जूलॉजी वाला सोल्व करेंगे, ठीक है। वहां जूलॉजी के अंदर आप देखो फुल सिलेबस लिखा हुआ है ऊपर आपके पूरा का पूरा। उसके बाद में आप नोट करोगे कि सेक्शन 2 में डिवाइड किया पेपर, बिल्कुल NEET पैटर्न पे हमने पूरा फोकस किया, ए टू जेड कोई भी कमी नहीं छोड़ी है, 100% NEET पैटर्न रहा है, ठीक है। और इसके बाद में अपन बात करते हैं सेक्शन ए की। सेक्शन ए के अंदर आप देखो कितना 140 मार्क्स का आता है, सेक्शन बी में 15 क्वेश्चंस होते हैं, तो इस तरह के सब डिवीजन आते हैं दो तरह के। तो सबसे पहले अपन शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 1, जो आपके दंगल का जूलॉजी का फर्स्ट क्वेश्चन है। क्या नाम है देखिए, निम्न को सुमेलित कीजिए तथा सही उत्तर का चयन कीजिए। यानी कि आपको दो कॉलम दिए हुए, कॉलम ए और कॉलम बी, उनमें से आपको मैचिंग करनी है। बहुत सिंपल क्वेश्चंस होते हैं कॉलम मैचिंग, हमेशा ध्यान रखिएगा आप, गिफ्टेड क्वेश्चन माने जाते हैं। लास्ट ईयर NEET के पिछले 2-3 सालों से अगर एक भी ऑप्शन आपको आता हो, उनमें से एक भी मैचिंग करानी आती हो, तो आपको बाकी मैच कराने की जरूरत नहीं है, टाइम आप उसमें अच्छा खासा सेव कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब सबसे पहले आता है कोएनोसाइट। अगर कोएनोसाइट की अगर अपन बात करें तो आपको पता है ये क्लासिकल कैरेक्टर सेल्स होती है किसकी, पोरीफेरा की। पोरीफेरा के अंदर दो कैरेक्टर होते हैं, एक तो होता है कौन सा, वाटर कैनाल सिस्टम, और दूसरा होता है कोएनोसाइट। तो देख लीजिए आप, कोएनोसाइट आ गया, पोरीफेरा नहीं, ए का थर्ड आ गया। अब ए का थर्ड आ गया तो मतलब ए का थर्ड इसमें भी है, इसमें भी, दो ऑप्शन उड़ गए आपके, ये टाइम आपको फालतू का बच, बच गया यहाँ पर, ठीक है। दूसरा जो नीडोब्लास्ट, और नीडोब्लास्ट के बेस पर ही सिलेंट्रेटा का नाम क्या रखा गया है, क्या रखा गया है नीडोब्लास्ट के बेस, निडेरिया। तो ये आ गया सिलेंट्रेटा, यानी किसका आ गया, बी का 4 आ गया। बी का 4 किसमें आ रहा है देख लो आप, इसमें बी का क्या आ रहा है, 1 आ रहा है, इसमें बी का क्या आ रहा है, 4 आ रहा है। ये लीजिए, ये आंसर हो गया आपके, ये टाइम आपका बच गया ना, आधा टाइम आपको बचा लिया। बाकी आप मिलाओगे तो फ्लेम सेल, तो आपके आंसर थर्ड हो गया। देख लो पहले दो ऑप्शन मैच होते ही। और फ्लेम सेल की बात करें तो आपको पता ही है एक्सक्रीटरी जो स्ट्रक्चर होती है, एक्सक्रीटरी सेल्स जो होती है वो फ्लेम सेल किसकी होती है, प्लेटी हेलमिन्थीज होती है। तो ये हो गया प्लेटी हेलमिन्थीज, यानी कि सी का कौन सा हो गया 1, ये आ गया देख लो आप सी का 1 आ गया।
करेक्ट। अब लास्ट में कॉम्प्लेक्स आइडियल कैरेक्टर है किसका, टीनोफोरा का, जो बायोलुमिनेंस वगैरह शो करता है, लोकोमोटरी ऑर्गन में हेल्प करता है, ये सारे कैरेक्टर किसके अंदर कंसीडर करते हैं अपन, आपको पता ही है किसमें कंसीडर करेंगे, टीनोफोरा के अंदर, एग्जैक्टली। तो ये हो गया आपके डी का टू, तो करेक्ट आंसर हो गया कौन सा इसका, थर्ड। तो correct answer of question number 101 is third. Okay guys, अब लेते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। ये आ गया क्वेश्चन नंबर टू, देखिए आप इसमें लिखा हुआ है अत्यधिक आदिम रज्जु की व मछलियों के बाह्य परजीवी होते हैं, इन्हें निम्न में से किस वर्ग में रखा जाता है। ये भी क्वेश्चन टैक्सोनॉमी का है, यानी कि ये क्वेश्चन आपके वो था नॉन कॉर्डेट का, ये आ गया कॉर्डेट का क्वेश्चन। इसमें देखिए आप most primitive chordate, most primitive chordate आया है, मोस्ट प्रिमिटिव कॉर्डेट पूछ रहा है, ध्यान रखिएगा। एंड एक्टोपैरासाइट, यानी वो एक्टोपैरासाइट कॉर्डेट भी होने चाहिए और प्रिमिटिव भी होने चाहिए और एक्टोपैरासाइट भी होने, किसके ऊपर, फिश के ऊपर। Placed in which of the following class, कौन सी क्लास में आप कंसीडर करोगे तब आप कॉर्डेटा का क्लासिफिकेशन करते हो, तो आपको पता है सुपर क्लास करते हो आप, क्या करते हो सुपर क्लास में, एक तो करते हो पाइसिस और दूसरी करते हो आप टेट्रापोडा। तो उसके अंदर आपको पता है दो चीजें, एक होता है एग्नेथोस्टोमेटा और एक होता है एग्नेथा, क्लियर। तो इसके अंदर जो आती है एग्नेथा के अंदर तो आपको पता ही है कोई मतलब ही नहीं रहता है। दूसरा यहाँ पर क्या पूछ रहा है, ये क्लास पूछ रहा है आपको, कोई डिवीजन नहीं पूछ रहा है, तो क्लास पे फोकस करना है, एग्नेथा क्लास नहीं, इसलिए ऑप्शन कट हो गया। दूसरा साइक्लोस्टोमेटा आपको पता ही पहली क्लास होती है जिसके अंदर आपको पता ही एक्टोपैरासाइट होती है, मैराइन वाटर सर्वाइवल होती है, प्लस साथ ही साथ में ये जो है इसमें आपको पता है पेयर्ड फिन्स नहीं होते हैं, अनपेयर्ड फिन्स होते हैं, है ना, ये वही फिशेज है जो साइक्लोस्टोमेटा में आती है, ठीक है ना। अगली बात एक्टोपैरासाइट से हमने इसको पकड़ लिया कि एक्टोपैरासाइट होना चाहिए। दूसरा ग्नेथोस्टोमेटा, कोई लेना देना ही नहीं यहाँ पर, और ग्नेथोस्टोमेटा होता लेकिन हम किसकी बात कर रहे हैं, क्लास, आपको किस पे फोकस करना, क्लास कौन सी, एम्फीबिया क्लास है लेकिन ये इसका कैरेक्टर नहीं है, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, cyclostomate fishes are ectoparasite are on some fishes. Okay, तो करेक्ट आंसर हो गया इसका आपके कौन सा, two. Okay guys, next question लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 103। इसमें देखिए आप, इसमें आ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा प्राणियों में वर्गीकरण का आधार नहीं, यानी किसको अपन बेस नहीं मान सकते क्लासिफिकेशन का। जब एनिमल किंगडम का क्लासिफिकेशन करते हैं तो किस क्राइटेरिया को अपन ध्यान में नहीं रखेंगे, ठीक है। तो देखिए आप, which is not a basis of classification in animals. Level of organisation होता ही अपन को पता है, सेलुलर एक टिश्यू है कौन सा है, तो नो डाउट लेते हैं। सिमेट्री अपन को पता है बायलेटरल है, रेडियल है, एसिमेट्रिकल है, वो सारी चीजें। प्रेजेंस ऑफ ऑप्शंस के बेस, सिलोम के बेस पर भी अपन लेते हैं कि सिलोम से पता चल जाता है एसिलोमेट है, सूडोसिलोमेट है, ये यूसिलोमेट के अंदर दो लेते हैं अपन, साइजोसिलोमेट और एंटेरोसिलोमेट, तो इससे पता चल जाएगा। लेकिन बायोलुमिनेंस तो एक टीनोफोरा का कैरेक्टर है, ये क्लासिफिकेशन का क्राइटेरिया नहीं है, इसलिए ये बिल्कुल नहीं होगा, ये इसमें इंक्लूड नहीं होगा क्लासिफिकेशन में। तो करेक्ट आंसर हो गया कौन सा, फोर, क्वेश्चन नंबर 103 का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
अब आइए क्वेश्चन नंबर 104, ये आपका आ गया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो लिया गया है आपके किसमें से, कॉकरोच में से। देखो आप सही विकल्प का चयन कीजिए। कॉकरोच के मुखांगों में लेबियम, आपको फिल इन the blanks करना है, निर्माण करती है, जबकि जीभ किस तरह का काम करती है। आपको पता ही ये बेसिकली माउथ पार्ट से रिलेटेड है कॉकरोच का। तो माउथ पार्ट की अगर अपन बात करें तो अपन को पता है जो लेबियम है, लेबियम जो होता है वो कॉकरोच का लोअर लिप होता है। कौन सा होता है? लोअर लिप होता है। नीचे वाला जो लिप होता है उसको लेबियम बोलते हैं, ऊपर वाला लिप को अपन लेब्रम बोलते हैं, ठीक है। तो पहली बात तो ये देखो लोअर लिप आ गया, पहले किसका लिखा, फॉर्म्स लोअर लिप, तो ये आ गया लोअर लिप, एल एल लिख दिया मैंने यहाँ पर। दूसरा एक्ट टंग, टंग होती है वो कौन सी होती है, हाइपोफेरिंक्स, ये आ गया कौन सा, सेकंड वाला कौन सा, हाइपोफेरिंक्स, ठीक है। तो इसमें देखो ये लोअर लिप है, लेकिन आगे क्या दे रखा है, मैक्सिला दे रखा है, इसलिए उड़ गया। इसमें अपर लिप, अपर लिप, ये तो वैसे ही खत्म हो गया। लेबियम देखते ही आपको ये दो ऑप्शन उड़ा देने चाहिए थे, क्लियर। तो वापस एक बार क्वेश्चन को अच्छे से देख लो आप, क्योंकि आपको पांच सेकंड एक्स्ट्रा देने होंगे क्वेश्चन में, जिससे आपका क्वेश्चन कंफर्म हो जाएगा ब्रेन में कि यार ये हंड्रेड परसेंट मेरा सही है। इसको कंफर्म करने के लिए आपको दो या तीन या हाईएस्ट पांच सेकंड आपको क्वेश्चन को एक बार वापस देख के फटाफट और फटाफट उसको आंसर को एक बार वापस देख लो, हाँ सही है, बिल्कुल सही है, परफेक्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी पीछे देखने की नौबत नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया कौन सा आपके, फोर। ओके गाइस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये क्वेश्चन नंबर आ गया 105। 105 के अंदर देखो आपको एक नाम पूछा है, शॉर्ट फॉर्म दिया हुआ है, फुल फॉर्म पूछा, what is राज। राज आप जब पढ़ते हो, रेगुलेशन ऑफ रीनल फंक्शन जब आप पढ़ते हो तो ये राज आता है उसमें, ठीक है। इस राज का फुल फॉर्म पूछा है, तो आप सभी जानते हो राज का फुल फॉर्म आपको पता ही है, रेनिन जो जेजी सेल से निकल कर आता है, पता ही आपको, है ना। फिर ये रेनिन किस पे अटैक करता है, रेनिन फिर अटैक करता है किसके ऊपर, एंजियोटेंसिन पे, एंजियोटेंसिनोजन, जो एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिन फर्स्ट में कन्वर्ट करता है, याद आ गया आपको। फिर ये एंजियोटेंसिन फर्स्ट जो है वो कन्वर्ट होता है एंजियोटेंसिन सेकंड में, उसके बाद पर ये अपना एक्शन शुरू करता है एड्रिनल ग्लैंड के ऊपर, वहां से हार्मोन को रिलीज कराकर और वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन कर कर। तो हो गया, देख लो इसके अंदर आपके कौन सा आ जाएगा, रेनिन, एंजियोटेंसिन, आगे एएनएफ गलत, एएनएफ गलत, दो ऑप्शन उड़ गए, रेनिन, एड्रिनल गलत, रेनिन पहले किस पे अटैक करेगा, एंजियोटेंसिन, फिर एल्डोस्टेरोन, फिर ये सिस्टम, ये तीनों में। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया आपके, सेकंड वाला, renin, angiotensin, aldosterone system. Okay guys, next ये आ गया क्वेश्चन कहां से, किडनी से ले लिया आपने, यानी एक्सक्रीटरी सिस्टम का क्वेश्चन आ गया ये। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106। इसमें देखिए आप, ये डाइजेस्टिव सिस्टम का क्वेश्चन है। मेजोरिटी ऑफ द मैमल्स, यानी कि majority of the mammals including human, अगर मेजोरिटी ऑफ मैमल्स है और आपको टारगेट बना रहा है किसका, ह्यूमन का, being form the two sets of the teeth. ये कहता है अपनी लाइफ में दो बार, एक बार दांत टूट गए फिर आ गए, Two sets of life during their life, यानी जिंदगी में दो बार ही आ गए। This type of dentition is called, इस टाइप का जो डेंटिशन होगा उसे आप क्या बोलोगे, इसमें लाइफ में ट्वाइस टाइम अपीयरेंस होती है। तो अपन को पता है जो ट्वाइस टाइम होता है उसको हिंदी में बोलते हैं द्विबार दंती और इंग्लिश में बोलते हैं कौन सा, डाइफायोडोंट। तो आप देखिए थीकोडोंट अलग होता है जिसमें टीथ बोन जो के अंदर एम्बेडेड रहते हैं उसे बोलते हैं। डाइफायोडोंट करेक्ट हो गया क्योंकि दो बार ट्वाइस आ गया। और हेटेरो का मतलब होता है डिफरेंट टाइप, तो ये तो होगा नहीं, है ना। मोनो का मतलब होता है वन, ये भी नहीं होगा। तो diphyodont is the correct answer. तो करेक्ट आंसर हो गया कौन सा, टू। बिल्कुल ऐसे ही आपको NEET के एग्जाम में पढ़ के समझ के फिर आंसर टिक करना है, ताकि वापस दोबारा देखने की नौबत नहीं आए उस क्वेश्चन को, टाइम वेस्ट होता है फालतू का। चलिए तो करेक्ट आंसर हो गया टू। नेक्स्ट लीजिए आप। अब देखिए क्वेश्चन लिया अपन ने 107। अब 107 के अंदर आप देख लो ये जो दिया गया बेसिकली किससे लिया गया, रेस्पिरेटरी सिस्टम से लिया गया और साथ ही मिक्स हो रहा है थोड़ा थोड़ा डाइजेस्टिव सिस्टम भी मिक्स हो रहा है इसके अंदर। तो इसमें देखो आपको अलग अलग ऑप्शन दे रखे हैं, कॉलम ए कॉलम बी का। कॉलम ए वेस्टिब्यूल, ये पूछ रहा है वेस्टिब्यूल क्या होता है। वेस्टिब्यूल हमें पता है बेसिकली एक स्पेस होता है। वेस्टिब्यूल का मतलब ही क्या हो गया, स्पेस होना। कैसे, इनसाइड ऑफ नोज, नोज के अंदर का स्पेस, नोज के अंदर जो अपन पार्ट करते हैं तो बाहर वाला वेस्टिब्यूल होता है, अंदर रेस्पिरेटरी होता है, फिर ऑल्फैक्टरी होता है, तीन अलग अलग पार्ट होते हैं। तो वेस्टिब्यूल जो होता है नोज के अंदर वाला पार्ट होता है जो ओपन पार्ट होता है। फिर आता है ये आपके इसका आ गया फोर। फिर आता है एपिग्लोटिस। एपिग्लोटिस आपको बहुत अच्छे से पता है कि जो एपिग्लोटिस होती है वो फूड की एंट्री को ट्रेकिया में जाने से प्रिवेंट करती है ना। तो इसका हो गया prevent the entry of food in trachea, तो ये उसका हो गया फर्स्ट। क्लियर। तो फोर पहले किसमें आ रहा है देख लो आप, ये दो ऑप्शन उड़ गया एक, ये उड़ गया दो, अब दो आ रहा है। अगले में फर्स्ट किसमें आ रहा है, इसमें देख लो आप, इसमें टू आ रहा है, इसमें फर्स्ट आ रहा है। करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, टू हो गया। सीधी सी बात है, तो आधा टाइम कंज्यूम बच गया आपका। इंस्पायरेशन कब करते हैं, जब डायफ्राम क्या होता है, जब डायफ्राम डोम शेप होता है नॉर्मली, जब आप इंस्पायर करते हो तो डायफ्राम कैसा हो जाता है, किस तरह का हो जाता है, फ्लैट हो जाएगा, that is called inspiration. और एक्सपायरेशन में वापस से डोम शेप हो जाएगा। तो इंस्पायरेशन में क्या होगा आपको पता ही है, क्या रहेगा आपके इंस्पायरेशन, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम, तो ये टू हो गया। और एक्सपायरेशन में रिलैक्सेशन ऑफ डायफ्राम, ये थ्री हो गया। तो four one two three, four one two three, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, टू हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, क्वेश्चन नंबर 108। 108 में देखो ये जेनेटिक्स का क्वेश्चन है, ये जेनेटिक्स से लिया गया है। इस क्वेश्चन में क्या मेंशन किया है कि एक फीमेल है, ए नॉर्मल वुमन है, नॉर्मल है बिल्कुल, तो एक्स एक्स अपन नॉर्मल ले सकते हैं। उस फादर हेड कलर ब्लाइंड, यानी उसके फादर को कलर ब्लाइंड था। तो आप समझ सकते हो अगर उसके फादर को कलर ब्लाइंड था तो डेफिनेटली इसके ऊपर भी एक ना एक तो कलर ब्लाइंड की जीन आएगी। 25% अपन को पता है इफेक्टेड होते हैं, तो ये आ गई इधर। फिर what the chances of occurrence of colour blind in the progeny, और इसकी जो आप देखो ब्लाइंडनेस आगे क्या लिख रहा है, मैरिड टू नॉर्मल मैन। अब इसको मैरी की है किसके साथ, नॉर्मल के साथ। अगर नॉर्मल के साथ अगर मैरी करेगा तो आपको पता ही है एक्स एक्स जो बनेगा इसके अंदर 25% जो प्रोजेनी होगी, कितनी, जो कलर ब्लाइंड होगी, वो 25% जो प्रोजेनी होगी वो क्या होगी, कलर ब्लाइंड होगी। कैसे होगी, अगर फीमेल बनेगी वो तो हो जाएगी कैरियर, फीमेल तो बन जाएगी क्या, कैरियर, तो कैरियर को अपन नॉर्मल कंसीडर करते हैं। और दूसरी एक बनेगा एक्स, सी और एच, ये जो बच्चा बनेगा एक्स वाई वाला है ना, ये जो बनेगा ये कौन सा बन जाएगा आपके कलर ब्लाइंड, यानी कि टोटल चार प्रोजेनी होगी, चार प्रोजेनी पे एक पर ये क्या आ जाएगा, कलर ब्लाइंड का कैरेक्टर आ जाएगा। तो कितने परसेंट हो गया, 25%, यानी एक प्रोजेनी ऐसी बनेगी, यानी करेक्ट आंसर हो गया कौन सा, फर्स्ट, एक प्रोजेनी आपके कौन सी बनेगी, अफेक्टेड बनेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन 109। इसमें देखिए ये लिया गया है क्वेश्चन जो आपके देखते ही पता चल रहा है आपको, ये क्वेश्चन लिया गया है सर्कुलेटरी सिस्टम से। ओके, इसमें आपको देखो मैचिंग करानी है और इसमें दे रखा है आपको स्ट्रक्चर दे रखी है सेल की जो एनसीईआरटी में आपके सर्कुलेटरी सिस्टम में दी हुई है, और साथ में दिखा हुआ है उनका परसेंटेज फंक्शन, साथ में परसेंटेज भी है और इसके साथ में देखो ये परसेंटेज है और ये इनके फंक्शन है, अलग अलग चीजें मेंशन करके, ठीक है। अब आप स्ट्रक्चर देख लो आप इसके अंदर, ये पॉइंट थ्री से पॉइंट फोर परसेंट, ये जो पॉइंट थ्री से पॉइंट फाइव परसेंट दे रखा है ये आपको पता है ये बहुत रेरेस्ट होता है, ये बेसोफिल के रेस्पेक्ट में क्या जा सकता है, लेकिन बेसोफिल कभी भी फेगोसाइटिक एक्शन को शो नहीं करती, इसलिए गलत हो गया। दूसरा जो ये देख लो आप, ये पॉइंट फाइव से लेकर वन आपको पता है ये कौन सी सेल हो सकती है जो अपने डब्ल्यूबीसी सबसे मिनिमम होती है ब्लड के अंदर, वो कौन सी है, बेसोफिल है। और बेसोफिल का सीक्रेशन होता है क्या, सीक्रेट हिस्टामिन भी करती है एज वेल एज सीरोटोनिन, तो ये करेक्ट हो गया बिल्कुल, ये करती है। अगला ऑप्शन देख लेते हैं, ये तीस से चालीस परसेंट, तीस से चालीस परसेंट अपन को पता है, अगर अपन बात करें तो मोनोसाइट को अपन कंसिडर कर सकते हैं, वो पच्चीस से तीस होती है, तो डाटा के अकॉर्डिंग भी गलत है, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग। दूसरा ये लिख रहा है डिफेंस अगेंस्ट पैरासाइट, पैरासाइट के अंदर डिफेंस इसका काम है ही नहीं, वो तो सबको ही करती है ना, तो ये वाला परसेंटेज क्राइटेरिया नहीं बैठेगा, ये तो हम लोग और भी एडजस्ट कर सकते हैं, डिफेंसिव बॉडी के फेगोसाइटिक एक्शन को शो करती है मोनोसाइट, वो हो सकता है। चलिए ये भी नहीं। फिर आ जाओ आप, ये लिख रहा है thirty to forty percent again बिल्कुल, और एलर्जिक रिएक्शन में कौन काम आती है, इओसिनोफिल्स आ सकती है, है ना, तो इओसिनोफिल्स और बेसोफिल्स दोनों ही सेल यहाँ पर इस तरह की परसेंटेज को शो नहीं करती है, तो ये भी गलत हो गया। तो डेफिनेटली जो सिंपल मैचिंग हो रही है वो कौन सी होती है, सेकंड से हो रही है, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, सेकंड हो गया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अब आइए क्वेश्चन नंबर टेन पे, ये आ रहा है which of the following is a genetic disorder. जो जेनेटिक डिसऑर्डर होना चाहिए characterised by the progressive degeneration of the skeletal muscle, यानी धीरे धीरे उसके अंदर क्या हो जाता है, मसल्स का डीजनरेशन होना शुरू हो जाता है, है ना। और ऐसे जो डीजनरेटिव वाले जो पेशेंट्स होते हैं बेसिकली इनकी एज बीस साल से ज्यादा नहीं होती है, ये एक्सपायर्ड हो जाते हैं।
तो ऐसी कौन सी डिजीज है जिसके अंदर मसल का डीजनरेशन शुरू होता है? माइस्थीनिया ग्रेविस नहीं हो सकता because myasthenia gravis is auto immune disorder, ठीक है ना। तो यहाँ पर ऑटो इम्यूनिटी के बारे में कुछ नहीं कह रहा है, और इसमें progressive degeneration of skeletal muscle नहीं होता है, वीकनेस जरूर आती है, ठीक है, पैरालिसिस वगैरह हो सकता है, ये तो बिल्कुल क्या डीजनरेट हो रहा है। टिटेनी आपको पता है चीज ही अलग है, बिल्कुल कोई लेना देना ही नहीं है, है ना। टिटेनी वो स्पाज्म होता है जो कैल्शियम लो लेवल की वजह से उसका। Muscular dystrophy is the correct answer, muscular dystrophy, osteoporosis से कोई लेना देना है नहीं। मस्कुलर डिस्ट्रोफी जेनेटिक, ये इसके डेफिनेशन के अंदर फिट हो रहा है, genetic disorder correct, progressive degeneration of skeleton, धीरे धीरे मसल डीजनरेट होना शुरू हो जाती है। जब रेस्पिरेटरी मसल डीजनरेट हो जाती है, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल, इंटर इंटरकोस्टल और डायफ्राम, उसके बाद में पर्सन की डेथ हो जाती है, ठीक है। तो इसमें डेथ कंफर्म्ड है करीबन 20 साल के आसपास। तो ये हो गया आपसे इसका करेक्ट आंसर थर्ड। अब लीजिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आइए क्वेश्चन नंबर 111, निम्नलिखित में से कौन सी अस्थि उसकी संख्या के साथ सुमेलित है, ठीक है ना, गलत सुमेलित है, आई मीन मिसमैच है। देखो आप कौन सी मिसमैच है इसके अंदर, आपको मिसमैच का पता लगाना है। चेहरे की हड्डियां यानी कि फेशियल बोन कितनी होती है अपने अंदर, 14 होती है, सही है। टार्सल बोन दोनों पैर में पूछ रहा है, ध्यान रखिए बोथ लेग का पूछा है, इसका मतलब एक के अंदर कितनी होती है 7, दूसरे में कितनी होगी 7, 14 हो जाएगी, तो ये भी सही है। फिर है bones of the axial endoskeleton, axial के अंदर 19 ही होती है, आपको पता है कितनी होती है, 86 होती है, यहाँ पर कितना दे रहा है ये 96, ये गलत हो गया। फिर आइए bone of shoulder girdle, shoulder girdle की बात कर रहा है, शोल्डर गिर्डल दोनों की बात कर रहा है, राइट, क्योंकि इसमें भी दो है, एक क्लेविकल है एक स्केपुला है, इसमें क्लेविकल और एक स्केपुला, टोटल कितनी होगी 4 हो गई, तो ये भी सही है। तो इसमें बोल रहा है मिसमैच कौन सा है, तो मिसमैच आ गया कौन सा, इसका आंसर है थर्ड, करेक्ट। चलिए साहब अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये आ गया किससे, स्केलेटन से, हर टॉपिक से आपको क्वेश्चन मिलेगा। क्वेश्चन नंबर देखिए नेक्स्ट वाला, हार्मोन और उसके कार्य का मिलान करना है आपको, और क्या चीज गलत है उसको आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। ये आ गया किससे, एंडोक्राइन से। देखो हर सिस्टम से क्वेश्चन आ रहा है। Select the incorrect match, incorrect ढूंढना है आपको, हार्मोन दिए हुए और उनके फंक्शन दिए हुए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। एफएसएच एंड्रोजन दोनों हार्मोन है, एफएसएच फॉलिकल स्टिमुलेटिंग है, एंड्रोजन आपको पता ही है मेल के अंदर रिलीज होता है, तो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर को डिसाइड करता है। रेगुलेट द स्पर्मेटोजेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस को बिल्कुल रेगुलेट करता है। एफएसएच आपको पता ही है सर्टोली सेल पर काम करता है, प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स पे काम करता है, है ना। और एंड्रोजन जो है वो बेसिकली आपको पता ही है प्रोवाइड कराता है किसके लिए, स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस के लिए।
सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में जाकर, तो ये बिल्कुल सही है बेटा। अगला आता है एसीटीएच, एड्रेनोकॉर्टिकोट्रोपिक, बताइए आपको, stimulate the sense of secretion of glucocorticoids, बिल्कुल ये एड्रिनल कॉर्टेक्स पे अटैक करता है और ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स हार्मोन यानी कॉर्टिसोल को रिलीज कराता है, बिल्कुल सही बात है, ये भी अटैक करेगा वो तो एसीटीएच का काम ही यही है। थर्ड आइए थायरोकैल्सिटोनिन, जिसको अपन बोलते हैं टी सी टी शॉर्ट में, और ये इंक्रीज नहीं आएगा कैल्शियम लेवल, ये बेसिकली ब्लड के अंदर कैल्शियम लेवल को क्या करता है, डिक्रीज करता है। कौन? थायरोकैल्सिटोनिन, और बढ़ाने, ठीक है। तो ये चीज आप पे क्या हो गई है, गलत हो गई। यहाँ पर क्या आना चाहिए, डिक्रीज आना चाहिए, क्योंकि ये काम जो लिखा है ना इंक्रीज, ये काम पीटीएच का होता है। किसका? पीटीएच हार्मोन का, पैराथायराइड हार्मोन का, पैराथार्मोन का, कोलिफ हार्मोन का, बहुत सारे नाम है, तो ये गलत हो गया। अगला ये fourth, ADH causes the vasoconstriction to increase blood pressure, या बीपी का मतलब ब्लड प्रेशर है इन सम ब्लड वेसल्स, सम पे ही अटैक करेगा, सब पे तो अटैक करता नहीं हो, ठीक है ना। जैसे हार्ट पे अटैक नहीं करेगा, ब्रेन पे अटैक नहीं करेगा, मसल्स पे अटैक नहीं करेगा, इनके ऊपर ये अटैक नहीं करता है, इसलिए इसको साइड में रखा गया। तो इसका इनकरेक्ट पूछा ना अपन से, तो इनकरेक्ट आंसर हो गया कौन सा बेटा, थर्ड। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 113 देखिए क्या है। अब इसमें आपको ये वापस आया आपके जनरल कैरेक्टर यानी बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन से आया, कहां से? बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन से, और पूरे के पूरे फाइलम को कवर करेगा ये नॉन कॉर्डेट को। ये क्वेश्चन इसमें बहुत अच्छे कैरेक्टर दिए हुए हैं। अर्य समिति यानी कि त्रिस्तरीय, ये कह रहा है triploblastic with radial symmetry, triploblastic भी होना चाहिए और रेडियल सिमेट्री भी होनी चाहिए, ठीक है, एक बात। और ऐसा आपको किसके अंदर मिल सकता है, जो ट्रिप्लोब्लास्टिक हो, या आपको सिलेंट्रेटा में, टीनोफोरा में, इसमें मिल सकता है, या अपन बात करें तो इकाइनोडर्मेटा के अंदर आपको पता ही है ऐसा सीन मिलता है एडल्ट के अंदर, ठीक है, रेडियल सिमेट्री। और इकाइनोडर्मेट वो है जिसके अंदर आपको पता है डुअल सिमेट्री मिलती है, तो इसके अंदर ये कंसिडर होता है, ये अलग अलग। फिर आता है सूडोसिलोमेट बायलेटरल सिमेट्री, सूडोसिलोमेट तो एक ही है, कौन सा, एस्केलमिन्थीस। चलिए साहब, organ system level of body और विद साइजोसील, साइजोसील आपको मिलेगी किसके अंदर, एनालिडा के अंदर। चलिए साहब, बायलेटरल सिमेट्री सेगमेंटेड बॉडी, ये भी किसमें मिलेगी, एनालिडा के अंदर। दो कैरेक्टर इसके अंदर किसके आ रहे हैं, एनालिडा के, किस किसके, थर्ड और फोर्थ। तो select the phylum which of the maximum character, जिसके सबसे ज्यादा कैरेक्टर मैच कर रहे हैं आपको वो ढूंढना है। और सबसे एस्केलमिन्थीस का तो कौन सा कर रहा है, एक ही कर रहा है, तो ये नहीं होगा। दूसरा जो एनालिडा के दो कैरेक्टर मैच कर रहे हैं, सिलेंट्रेटा का एक कर रहा है, टीनोफोरा का कोई कैरेक्टर है लेकिन एक ही मैच कर रहा है, ये नहीं बैठेगा। ज्यादा कैरेक्टर किसके मैच कर रहे हैं आपको, एनालिडा का, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, एनालिडा के दो कैरेक्टर मैच कर रहे हैं, थर्ड भी और फोर्थ भी, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड। चलिए साहब नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए।
क्वेश्चन नंबर 114 देखिए, विसर्पी तंतु के सिद्धांत को परिभाषित किया, किया जा सकता है, यानी स्लाइडिंग फिलामेंट। ये आपके क्वेश्चन आ गया, किसमें से आ गया, स्केलेटल सिस्टम के मसल वाले पार्ट, यानी मसल कॉन्ट्रैक्शन से लिया गया क्वेश्चन है ये। Filament theory is best explain by, यानी Best एक्सप्लेन अपन कैसे कर सकते हैं इस थ्योरी को। तो जब मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है तो आपको पता ही है दो जेड लाइंस होती है, बीच में ये एक्टिन आ गया और बीच में मायोसिन आ गया। ये तो है स्लाइडिंग फिलामेंट, जो हेक्सले एंड हेक्सले की जो थ्योरी है। जब ये, ये जेड लाइन्स है, जेड वन, ये जेड टू है, बताइए आप, जब मसल कॉन्ट्रैक्ट होगी तो ये जो ऊपर वाला एक्टिन है वो ऊपर नीचे वाले कौन, ये मायोसिन और ये एक्टिन इसके ऊपर क्या करेगा, स्लाइड करेगा, ठीक है। Length of the actin and myosin reduce by the sliding of these filament over to each other. ये कह रहा है एक्टिन और मायोसिन जो फिलामेंट है इनकी लेंथ शॉर्ट हो जाती है। रिमेंबर गाइस, फिलामेंट की लेंथ कभी शॉर्ट नहीं होती, ओनली उनके बैंड की लेंथ जो होती है वो चेंजेबल होती है, ठीक है ना। इसलिए ये चीज क्या हो गई, बिल्कुल गलत है, Best एक्सप्लेन नहीं कर रही है। कहने में कहते हैं यहाँ पर स्लाइड होता है, लेकिन बैंड की लंबाई कम जाती है, जैसे आई बैंड जो है वो रिड्यूस हो जाएगा, एच जोन डिसअपियर हो जाएगा, ए बैंड कांस्टेंट रहेगा, ये सारी चीजें रहती है इसके अंदर, ठीक है। Length of the actin and myosin not reduce by the sliding of these filament, yes not reduce, reduce कभी नहीं होगी। मैंने कहा ना फिलामेंट की बैंड की लेंथ होती है that will be reducible. Myosin filament slide over the each other and length of the actin filament, actin filament की फिर वही बात आ रही है, रिड्यूस नहीं होगी। एक्टिन फिलामेंट स्लाइड फिर मायोसिन चेंजेस नहीं होगी। तो बिल्कुल एक ही बात कह रहा है, तो करेक्ट आंसर कौन सा आ जाएगा इसका, सेकंड। तो बहुत अच्छा शानदार क्वेश्चन है कि इसके अंदर दे रखा है कि बैंड की लेंथ जो है वो चेंज हो सकती है, फिलामेंट की लेंथ कभी चेंज नहीं होगी, फिलामेंट अपना क्या करेंगे, ओनली स्लाइड करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, तो करेक्ट आंसर इसका हो गया सेकंड। अगला क्वेश्चन लीजिए 115, देखिए क्या कह रहा है ये क्वेश्चन कह रहा है ये जो स्टेटमेंट दिए है इनको आपको ध्यान से पढ़ना है और इनकरेक्ट इनमें से सेलेक्ट करना है। क्या करना है, गलत का आपको स्टेटमेंट सेलेक्ट करना कौन सा है। पहला देखते हैं, कैटाकोलेमाइंस जो इमरजेंसी हार्मोन्स होते हैं उनको क्या बोलते हैं अपन, कैटा। ये किससे आ गया क्वेश्चन, एंडोक्राइन से आ गया। किससे आ गया, एंडोक्राइन से, ठीक है। Catecholamines are release in the emergency situations, बिल्कुल सही बात है, जब इमरजेंसी सिचुएशन होती है तो कैटाकोलेमाइंस रिलीज होता है। कैटाकोलेमाइंस इंक्रीज द अलर्टनेस, बिल्कुल करते हैं, क्योंकि वो कौन से एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन दोनों को मिक्स करके तो अपन बोल रहे हैं इमरजेंसी और कैटाकोलामाइन। कैटाकोल रिंग होती है उसकी वजह से इसका नाम रखा गया कैटाकोल, अदरवाइज ये क्या है, इमरजेंसी हार्मोन्स है। But decrease the sweating, sweating कभी डिक्रीज नहीं करेगा। Strength of the heart muscle contraction ये कब कभी नहीं करेगा, क्योंकि ये तो इमरजेंसी सिचुएशन और इमरजेंसी सिचुएशन में तो भागना पड़ता है, फाइट फ्लाइट और फियर वाला एक्शन है, यहाँ पर थ्री एफ एक्शन होना चाहिए, तो ये आपके इनकरेक्ट है। Main function of aldosterone to regulate the sodium content body, बिल्कुल एल्डोस्टेरोन का मेन मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स का फंक्शन ही यही है, मिनरल को रेगुलेट करना, सही बात है ये भी, ठीक है।
ये गलत होती है, ये सही थी, ये गलत है सेकंड वाला। कॉर्टिसोल स्टिमुलेट द लीवर, बिल्कुल सही बात है। Carbohydrate form the non carbohydrate, बिल्कुल ये ग्लूकोनियोजेनेसिस कह रहा है, कहना चाह रहा है, ग्लूकोनियोजेनेसिस को स्टिमुलेट करता है, ठीक है। तो सेकंड वाला इनकरेक्ट है भाई, है ना, इसलिए करेक्ट मतलब आंसर जो हो जाएगा वो सेकंड हो जाएगा क्योंकि स्टेटमेंट रॉन्ग है। नेक्स्ट आइए अगला क्वेश्चन देखिए आप, क्वेश्चन नंबर 116 पे देखिए आप एक बार, थोड़ा स्किप होकर आगे हो गया है, पीछे लेता हूं मैं। 116 पे देखिए आप, 116 पे अगर आप देखोगे तो आपको मिलेगा ये कॉकरोच का क्वेश्चन आया अगेन, ठीक है। ये कह रहा है कॉकरोच जो है average female cockroach produce a ootheca, कितनी एवरेज प्रोड्यूस करती है अपन को पता है वो करीबन 9 से 10 उथिका जनरेट करती है। फिर ईच कंटेन, और एक उथिका, जैसे मान लो ये उथिका ऐसी कितनी है 9 टू 10 है, इनमें से एक उथिका में कितने होंगे, तो एक उथिका में हमें पता है 14 टू 16 एग्स होते हैं, कितने 14 टू 16, तो सेकंड आ जाएगा 14 टू 16, क्लियर। और फिर पूछ रहा है द निम्फ, जो इसकी लार्वल स्टेज कह सकते हो आप, nymph grows by moulting about C times, कितने टाइम्स, 13 टाइम्स। अब आप मैच करा लीजिए, उथी का कितनी 9 टू 10, सही बात है, B 14 to 16, C 13 times, तो करेक्ट आंसर हो गया। पहले ये गलत, ये है, लेकिन ये गलत, ये गलत, करेक्ट। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया इसका, करेक्ट आंसर हो गया फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए आप, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 17, ये लीजिए 17 क्वेश्चन। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए आप, प्लेनेरिया का उत्सर्जी अंग है। यहां पर प्लेनेरिया पूछा है, देखो आप प्लेनेरिया किसके अंदर आता है, आप सभी को पता है किसमें, प्लेटी हेलमिन्थीज में आता है। और प्लेटी हेलमिन्थीज के अंदर आता है तो उसके अंदर तो आपको पता ही कौन सी सेल होती है, फ्लेम सेल होती है, तो कहने की बात ही नहीं, फ्लेम सेल्स हो गया ये रहा, और ऑल्सो नोन एज सोलेनोसाइट। तो करेक्ट आंसर हो गया कौन सा, फर्स्ट। बाकी नेफ्रिडिया, इसका तो अपन को पता ही है एनेलिडा का कैरेक्टर है। रिनेट सेल, रिनेट सेल आपको बताइए इसके अंदर, उसके अंदर आ जाएंगे रिनेट सेल, इसके अंदर क्रस्टेशियंस वगैरह जो आते हैं उनमें। मेटानेफ्रिडिया, ये तो इसके अंदर आ गया कौन सा, रेप्टाइल्स के अंदर, एवीज और मैमल्स के अंदर आएगा, तो ये तो बिल्कुल ही मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो गया कौन सा, फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए आप, क्वेश्चन नंबर 18 देखिए आप, 18 कह रहा है, ये आ गया आई का क्वेश्चन, विट्रस, ये देखो vitreous chamber is present between, आपको पता ही है आई की अगर अपने स्ट्रक्चर बनाते हैं ऐसे, तो ये लेंस आ गया बीच में, ये इधर सीलियरी बॉडी वगैरह आ गई, ये आयरिस आ गया, ये लेंस आ गया, सीलियरी बॉडी, ये बीच में लेयर आ गई। इधर थोड़ा सा आपको पता ही है वो होता ही है ब्लाइंड स्पॉट वगैरह, वो बना देता हूँ मैं, ये लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखते हो तो ये लेंस आ गया, लेंस इधर वाला कौन सा विट्रस ह्यूमर, इधर वाला कौन सा एक्वस ह्यूमर। तो ये कह रहा है किस किस के बीच में आ गया ये, कौन कौन सा, ये पूछ रहा है विट्रस, विट्रस किसके बीच में आ गया, इधर कौन आ गया लेंस, इधर कौन आ गया रेटिना, रेटिना और लेंस के बीच में आ जाएगा ये। तो एक तो कौन सा आ गया रेटिना और लेंस वाला आ गया पूरा का पूरा, है ना। और दूसरा अगर आप बात करोगे रेटिना लेंस के बारे में, और दूसरा पूछ रहा है एक्वस ह्यूमर, और एक्वस ह्यूमर किसके बीच में आ जाएगा, ये एक्वस ह्यूमर आ गया किसका, कॉर्निया और लेंस के बीच में। तो आप देख लो रेटिना और लेंस, लेंस और आयरिस दे रहा है ये वाला, ये नहीं बैठ रहा है, गलत है। ये दे रहा है लेंस और रेटिना, बिल्कुल सही बात है। कॉर्निया और लेंस बिल्कुल सही बात है। ये किसके बीच में आ गया, एक्वस में, ये आ गया विट्रस में। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, सेकंड। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है जो आप आसानी से निकाल सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, क्वेश्चन नंबर 19 देखिए आप, हीमोडायलिसिस, ये एक्सक्रीटरी का क्वेश्चन आया अगेन। हीमोडायलिसिस, यहाँ पर हीमोडायलिसिस आपको बहुत अच्छे से पता है। हीमोडायलिसिस तब किया जाता है जब किडनी फेल हो जाती है, किडनी फंक्शन नहीं कर पाती, यूरिया और नाइट्रोजन वेस्ट बॉडी में इकट्ठे होने लग जाते हैं, लाइक क्रिएटिन वगैरह, तो यूरेमिया कंडीशन आती है, आपको पता ही है, जब ब्लड में यूरिया की कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाती है नॉर्मल से। तो ये कह रहा है which of the following is the correct with the reference to haemodialysis. ये कह रहा है कि हीमोडायलिसिस जब करते हैं तो कौन सी जो सिचुएशन, कौन सी कंडीशन इसमें दे रखी है जो बिल्कुल सही है, ठीक है। पहला blood first mixed with anti heparin, जैसे ही हम पेशेंट का ब्लड निकालते हैं उसको हिपेरिन में मिक्स करते हैं, क्योंकि वो ब्लड को क्या करता था, कोगुलेट होने से प्रिवेंट करता है। लेकिन ये क्या कर रहा है, एंटी हिपेरिन, ये नहीं, ये तो तब अपन डालते हैं जब वापस ब्लड को फिल्टर करने के बाद में, डायलाइज करने के बाद में री एंटर बॉडी में कराया जाए वेन के थ्रू, तब डालेंगे ना। तो ये गलत हो गया, ऐसा नहीं कर सकते अपन, एंटी हिपेरिन नहीं मिलेंगे, हिपेरिन मिलेंगे। The dialysis unit has a coiled cellophane tube, बिल्कुल सही बात है, डायलिसिस यूनिट के अंदर कोइल्ड सेलोफेन ट्यूब होती है जो आपको पता ही है फिल्ट्रेशन करती है, जिससे यूरिया सेपरेट हो जाता है, बाकी सारी चीजें सेम होती है प्लाज्मा वगैरह। ब्लड इज पंप बैक, यानी जब डायलिसिस हो गया उसके बाद में वापस अपने उस पेशेंट के अंदर वापस ब्लड को री एंटर करवाना है, तो back through a suitable artery, artery में नहीं कराते, ये हमेशा किसमें कराते हैं, वेन में कराते हैं। तो लेते हैं आर्टरी से और वापस एंटर री एंटर वेन में कराते हैं, तो ये गलत हो गया, ठीक है। Nitrogen waste are removed by the active transport, कभी भी एक्टिव नहीं कराते, हमेशा आपको पता है सेलोफेन मेम्ब्रेन होती है जो पैसिवली होती है, एक्टिव में तो एनर्जी वेस्ट हो जाएगी। यहाँ पर क्या होता है, higher concentration to lower concentration automatically move करता है कौन, नाइट्रोजन वेस्ट और यूरिया, तो ये भी गलत हो गया। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, सेकंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए आप।
क्वेश्चन नंबर 120 देखिए आप, सही उत्तर का चुनाव कीजिए। I mean select the correct answer correctly match, ये हमेशा अंडरलाइन कर लिया करो। Endocrine gland with hormone release function and deficiency, इसमें तीन चीजें एक साथ आपसे पूछी गई है। हार्मोन का नाम कहां से सीक्रेट हो रहा है, हार्मोन का नाम और उसकी डेफिशिएंसी और एक्सेस से होने वाली डिजीज, यानी तीनों एक साथ पूछ लिया आपसे। ये कह रहा है, पहला कह रहा है कॉर्पस अल्बिकेंस। देखो आपको पता ही ओवरी के अंदर कार्पस ल्यूटियम बनता है, उसके बाद में कॉर्पस अल्बिकेंस बनता है ना। तो यहां पर कह रहा है कॉर्पस, ये प्रोजेस्ट्रॉन कभी नहीं निकालता, ये निकालता है कार्पस ल्यूटियम के थ्रू। तो ये बिल्कुल पढ़ने के आगे जरूरत ही नहीं है, यहीं पर ही आपके क्या हो गया, ये क्वेश्चन गलत हो गया। सेकंड थायराइड ग्लैंड, बिल्कुल थायराइड ग्लैंड होती है हमारे अंदर एंडोक्राइन, जो टी फोर, टी फोर का मतलब होता है आप सभी जानते हो कौन सा हार्मोन, थायरोक्सिन, तो ये थायरोक्सिन आ गया, बिल्कुल सही है। अगर थायरोक्सिन की डेफिशिएंसी हो, deficiency of iodine in diet result hypothyroidism, बिल्कुल सही बात है, जिसको अपन बोलते हैं सिंपल गोइटर, क्या बोलते हैं, सिंपल, ये बिल्कुल सही हो गया, सिंपल गोइटर कॉज करता है। अगला लेते हैं पैराथायराइड हार्मोन, बिल्कुल पीटीएस रिलीज करता है, पैराथायराइड हार्मोन रिलीज करता है, ये भी सही है अभी तक। PTH act on bone and stimulate the bone mineralization, ना बोन का मिनरलाइजेशन नहीं, बोन का डीमिनरलाइजेशन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसलिए ये गलत है। चलिए सबको बोन से रिमूव करते हैं, ब्लड में लाता है, ब्लड के कैल्शियम लेवल को बढ़ाता है, बोन को तो वीक करता है, ठीक है। थाइमस बिल्कुल सही है, थाइमोसिन बिल्कुल सही, thymosin play major role only in the differential T lymphocyte, ना टी में भी करता है as well as B lymphocyte में भी करता है, दोनों में करता है, ओनली नहीं आएगा यहाँ पर, यहाँ पर ये आएगा T and B lymphocyte both, तो ये करेक्ट हो जाता है। ये क्या है, इनकरेक्ट है। ओके, तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपके थ्रू इससे ले ली है, तो करेक्ट आंसर बेटा इसका आ गया कौन सा, सेकंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आया, असत्य कथन को चुनिए, ये भी कॉकरोच के संदर्भ में है और आपको इनकरेक्ट ऑप्शन पूछा है इसमें से, क्या पूछा है, इनकरेक्ट पूछा है, ठीक है ना। इनकरेक्ट में क्या पूछा है कि कायांतरण बोले तो ग्रेजुअल और पोरोमेटाबोलस टाइप का, यानी मेटामार्फोसिस जो होता है वो कॉकरोच में थोड़ा अलग टाइप का होता है, थर्टीन मोल्टिंग होती है, तो ग्रेजुअल भी होता है और पोरोमेटाबोलस, ये बिल्कुल एनसीईआरटी में आपको समरी में ही आगे लिखा हुआ मिल जाएगा कॉकरोच के अंदर। हार्ट में थर्टीन चैम्बर होता है और मायोजेनिक, ये ध्यान रखिए मायोजेनिक नहीं होता है, मायोजेनिक मोलस्का और कोर्डेटा का होता है, तो ये गलत हो गया यहीं पे। Mouth part biting and chewing सही होने दो, ओवेरी लोकेशन टू बिल्कुल सही है, लेकिन ये तो बिल्कुल इजीली गलत हो रहा है, इसलिए आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, क्वेश्चन नंबर 122 देखिए आप, इसमें एसटीडी का ये आ गया आपके किसमें से, चैप्टर नंबर जो आपके है ट्वेल्थ के अंदर, जिसका नाम है <coughs> रिप्रोडक्टिव हेल्थ, उसका क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टडी का कौन सा ला इलाज है जिसका कभी इलाज नहीं हो सकता, यानी कि इनक्योरेबल है, ध्यान रखिएगा। आपको पता है एड्स का कोई क्योर नहीं है, सही बात है, जेनाइटल हर्पीज का, हेपेटाइटिस बी का, ये ऐसे डिजीज है जिनका अपन पता चलने के बाद भी 100% ट्रीटमेंट नहीं कर पाते हैं भाई, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। ये ला इलाज बीमारी है, कौन सी है? ला इलाज बीमारी है सारी की सारी। तो डेफिनेटली इसका आंसर पहला ही हो गया, आगे पढ़ने की जरूरत नहीं। एड्स है इसमें, जेनाइटल वॉर्ट्स ये गलत हो गया यहाँ पर, सिफिलिस ये गलत, ट्राइकोसोमा गलत, जेनाइटल वॉर्ट्स, गोनोरिया गलत, इन सब का इलाज है, लेकिन जो पहला तो दे रखा है ना तीन डिजीज, इनका कोई इलाज नहीं है। तो करेक्ट आंसर हो गया फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 123, जबड़ा विहीन मछली, ऐसी मछली जिसके अंदर क्या कहते हैं सर्कुलर माउथ, और माउथ कैसा होना चाहिए? सर्कुलर, और जो लेस यानी एग्नेता में आ गया है, किसमें आ गया है? एग्नेता में आ गया है साहब, ठीक है। विच शोज डायरेक्ट डेवलपमेंट, यानी कि इसके अंदर लार्वा भी क्या होनी चाहिए? नहीं होनी चाहिए। ऐसी कौन सी फिश है जो साइक्लोस्टोमेट की बात कर रहा है? ये सीधा सा जाओ, किस पे आ जाओ आप? साइक्लोस्टोमेट में आ जाओ, साइक्लोस्टोमेटा फिशेस। साइक्लोस्टोमेटा फिशेस की बात करें तो इसमें दो एग्जांपल होते हैं, आपको पता ही है, एक तो होता है मिक्साइन का और एक होता है पेट्रोमाइजोन का। यहाँ पर सबसे पहले दिया हैग फिश, तो हैग फिश आपको पता है मिक्साइन का दूसरा नाम है, बोले तो हैग फिश। और एक होती है, दूसरा एग्जाम्पल आता है इसके अंदर, वो आप सभी जानते हो पेट्रोमाइजोन। कौन सा आता है? पेट्रोमाइजोन फिश, पेट्रोमाइजोन फिश। और इसका दूसरा नाम आप सभी जानते हो लेम्प्रे, बिल्कुल सही बात है। अब आप इधर देखिए कि जो ये पेट्रोमाइजोन है इसके अंदर लार्वा होती है जिसको एमोसिट लार्वा कहते हैं। ऐसा क्वेश्चन NEET 2018 में पूछा गया था, सेम ऐसे ही, थोड़ा क्वेश्चन ये चेंज है, वैसा नहीं, इसमें तो डायरेक्ट पूछ लिया था उन्होंने पेट्रोमाइजोन में कौन से लार्वा, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल चेंज है। यहाँ पर जो लार्वा होती है वो अपन को पता है एमोसिट लार्वा होती है इसमें, यानी इसके दो एग्जाम्पल है साइक्लोस्टोमेट फिशेस के, एक है मिक्साइन का और एक है पेट्रोमाइजोन का। तो इसके अंदर तो लार्वा होती नहीं, तो डायरेक्ट डेवलपमेंट को शो करता है, और पेट्रोमाइजोन जो है वो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट को शो करता है, बिकॉज उसमें एमोसिट लार्वा प्रेजेंट होती है, ये रीजन है इसका। तो आप समझ सकते हो इसमें लेम्प्रे के अंदर है बिल्कुल बेलेनोग्लोसस, वो तो हेमिकोडेटा का पार्ट हो गया, मतलब ही नहीं है। ट्राइगोन, ट्राइगोन फिशेस आई जाएगी, आपको पता ही वो कॉन्ट्री आई उसके अंदर चली जाएगी, ये भी नहीं हो सकता। लेकिन जो लेस फिश होनी चाहिए, तो जो लेस तो एक ही बचती है, कौन सी? हैग फिश। यानी हैग फिश के अंदर नो डाउट आपके डेवलपमेंट है वो डायरेक्ट है, इसमें कोई लार्वा नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया फर्स्ट। बहुत शानदार क्वेश्चन है, इसको अच्छे से सॉल्व कीजिएगा।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 124, प्रतिरक्षी के संबंध में, यानी कि एंटीबॉडी की बात कर रहा है। एंटीबॉडी के रेस्पेक्ट में ये आ गया human and human health and disease का क्वेश्चन है ये। विथ रेस्पेक्ट टू एंटीबॉडीज, जो एंटीबॉडीज के रेस्पेक्ट में क्या चीज सही नहीं है। ये गामा ग्लोबुलिन है, बिल्कुल गामा ग्लोबुलिन से होती है, I G G, I G A, I G M, I G E, I G D, सारी जितनी फाइव टाइप्स की होती है वो सारी गामा ग्लोबुलिन सही है। Their structure is establish by disulphide bond, बिल्कुल डाइसल्फाइड बॉन्ड होते हैं, टोटल 16 होते हैं, इंटर और इंट्रा मिला के अगर बात करें 16 डाइसल्फाइड बॉन्ड होते हैं एंटीबॉडी के स्ट्रक्चर में। It is monomer of two epitopes, ये मोनोमर नहीं होता, पॉलीमेरिक कहता है, टू एपिटोप, ये चीज क्या हो गई, गलत हो गई आपके, बिल्कुल सही बात है, मोनोमेरिक नहीं होता है, पॉलीमेरिक होता है, ठीक है। अगली बात करते हैं अपन, टू एपिटोप्स की बात कर रहे हैं, टू एपिटोप्स ऊपर के ऊपर जो साइट होती है कवर करने की, एक साइड में कहते हैं वन वन, ये आ गया एक एपिटोप, है ना, इस तरह से, ये गलत हो गया पूरा। It is represent H two L two, दो हैवी होती है, दो लाइट चेन होती है, बिल्कुल सही बात है, तो करेक्ट इनकरेक्ट आंसर कौन सा है, थर्ड वाला, तो ये आंसर आ गया इसका थर्ड भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, एंटीबॉडी के स्ट्रक्चर से आइए। अगला क्वेश्चन देखिए आप, क्वेश्चन नंबर 125, इसमें क्या लिखा हुआ है, स्तनधारियों की आंख में फोविया, ये आई से क्वेश्चन आ गया, ठीक है। फोविया, फोविया आपको पता ही है, जो आई का जो एंड पार्ट होता है, जो हाईली क्या होता है, सेंसिटिव होता है, ये वाला पार्ट, यहाँ पर ये लो, इसे बना रहा हूं मैं, थोड़ा सा रफली डायग्राम बना के समझा रहा हूं आपको, ठीक है। इधर आ गया, इधर ये डिप्रेस पार्ट होता है जिसको अपन क्या बोलते हैं, फोविया, जहां पर इमेज जो बनती है वो शानदार बनती है, क्लियर बनती है। लेकिन यहाँ की कंडीशन क्या है कि यहाँ पर रोड्स जो होते हैं वो बिल्कुल अब्सेंट होते हैं, ओनली क्या होते हैं, ओनली कॉन्स प्रेजेंट होते हैं यहाँ पर। इसलिए यहाँ पर आपको बताइए high density of cones but no rods, यहाँ पर रोड बिल्कुल नहीं होता, इसलिए ये बात बिल्कुल सही है फोविया के रेस्पेक्ट में। पहला क्या कर रहे हैं, ओनली रोड्स, तो ये गलत हो गया, रोड्स तो होता ही नहीं है बिल्कुल ही। मोर रोड्स, ये भी गलत हो गया। From here optic nerve leave, optic nerve यहां से नहीं, ऑप्टिक तो लीवर यहां से लीव करती है, कौन सी, ब्लाइंड स्पॉट से, कहां से, ब्लाइंड स्पॉट से बाहर निकल आती है, कौन, ऑप्टिक नर्व। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है कि आई बॉल को लीव करने वाली नर्व कौन सी है, तो ऑप्टिक नर्व है। कहां से निकलती है, ब्लाइंड स्पॉट से निकलती है ना। चलिए साहब नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया इसका, थर्ड। क्वेश्चन नंबर 126 देखिए आप, ये आपके आ गया लोकोमोशन का, किसका आ गया, लोकोमोशन का आ गया, लोकोमोशन एंड मूवमेंट चैप्टर से। निम्न का सही मिलान कर कीजिए। अब इसमें आपको अलग अलग दे रखे हैं सारे के सारे जॉइंट के नाम है और उन जॉइंट को आपको क्या करना है, मैचिंग करनी है, ठीक है ना। अब देखो मैचिंग करते हैं फटाफट अपन। सबसे पहले करते हैं बॉल एंड सॉकेट जॉइंट, और बॉल एंड सॉकेट आपको बताइए अपने यहाँ पर होते हैं total six ball and socket होते हैं, शोल्डर के अंदर होता है, हिप में होता है और ईयर में होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बॉल एंड सॉकेट जॉइंट किससे मैच करेगा, ह्यूमरस एंड पेक्टोरल गिर्डल, ये आ गया फाइव। अब फाइव किस किस में देख लो, इसमें नहीं, ये उड़ गया, ये उड़ गया, दो ऑप्शन बचे, अगला हिंज जॉइंट, हिंज जॉइंट किसके अंदर है देख लो आप, नी के अंदर, बहुत सिंपल नी। अब देख लो आप बी का फोर कहाँ आ रहा है, ये रहा बी का फोर, ये क्या रहा थ्री, ये गलत हो गया। ये क्या बी का क्या रहा है, ये फोर, ये सही है, ये दोनों सही मैच कर रहे हैं देखो अभी तक। अब आइए पिवोट जॉइंट, ये पिवोट जॉइंट किसके अंदर होता है आपको पता है, एटलस और एक्सिस के बीच में होता है, जो हमारी फर्स्ट और सेकंड वर्टिब्री होती है जिसके अंदर। ये आ गया पिवोट आ गया इधर, ये आ गया कौन सा सेकंड। अब आप मिला लो कौन सा सेकंड, इसमें इसमें फोर है, ये गलत हो गया, ये वन है, ये गलत हो गया, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, सेकंड हो गया। और सैडल जॉइंट आपको पता ही है किसके बीच में होता है, कार्पल और फर्स्ट मेटाकार्पल के अंदर। क्लियर, तो ये हो गया आपके इसका मतलब फर्स्ट, तो करेक्ट आंसर फोर टू थ्री one, तो करेक्ट आंसर हो गया कौन सा, सेकंड ऑफ this question. ये जॉइंट का क्वेश्चन आ गया आपके। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो आप 127, इसमें ई आई सी एम में संकुचन से क्या होगा, यानी ई आई सी एम है, इसका फुल फॉर्म पहले आपको पता होना चाहिए, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल। कौन सी, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल जो है, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल जो है ये बेसिकली क्या करती है, ये आपके जब आप इंस्पायर करते हो, एयर को अंदर लेते हो, इंस्पायरेशन, जब आप एयर को इनहेल करते हो तो क्या होता है, चेस्ट आपकी बाहर आती है, स्टर्नम आपकी बाहर आती है, रिब्स आपकी बाहर आती है, शोल्डर थोड़े से ऊपर चले जाते हैं, I mean clavicle थोड़ी ऊपर मूव हो जाती है, क्योंकि अंदर जो मसल जब ये कॉन्टेक्ट करेगी रिब्स को पकड़ के बाहर की तरफ लाती है, स्टर्नम को ऊपर की तरफ लाती है, तो अंदर का डोर्सो वेंट्रल जो एक्सिस है, डोर्सो पीछे और वेंट्रल एक्सिस का जो थोरेसिक कैविटी का डायमीटर है वो बढ़ जाता है, जिससे लंग्स को एक्सपांड होने की जगह मिल जाती है और एयर का मूव हो जाती है, अंदर की ओर आ जाती है अपने अंदर। ठीक है, तो यहाँ पर देखो क्या पूछ रहा है, ये जब कॉन्ट्रैक्ट करेगी तब क्या होगा, जैसा मैंने आपको बताया चेस्ट बाहर आएगी, रिब्स बाहर आएगी ना, तो elevation of the ribs, ribs ऊपर की ओर आ जाती है, sternum causing increase in the volume, sternum भी बाहर की तरफ आ जाएगी, जो आगे वाली उरोस्थि जिसे बोलते हैं हिंदी में, and the thoracic cavity increase dorso ventral axis, बिल्कुल वही जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था वही चीज लिखी हुई है, डोर्सो वेंट्रल एक्सिस में बढ़ जाएगा, तो पहला ही सही हो गया। आगे पढ़ लेते हैं, अगला क्या ऑप्शन देख लेते हैं, एलिवेशन ऑफ the ribs सही बात है, sternum causing the increase in the volume बिल्कुल सही बात है, थोरेसिक कैविटी एंटीरियर पोस्टीरियर नहीं, ये गलत है, एंटीरियर पोस्टीरियर काम होता है डायफ्राम का, किसका, डायफ्राम एक्सपांड करता है, तो ये गलत हो गया। थर्ड आइए, डिप्रेशन ऑफ, डिप्रेशन तो कभी नहीं होगा, डिप्रेशन होगा ही नहीं, डिप्रेशन तो होना ही नहीं क्योंकि एलिवेशन होना, बाहर की तरफ आनी है चेस्ट। ठीक है, तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इसका, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, क्वेश्चन नंबर 128। अगर 128 की बात करें तो ये आ गया रेस्पिरेटरी सिस्टम में से ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व, जो सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम में, उसमें से क्वेश्चन आया है कि पूछ रहा है which of the following factor favourable for the formation of oxyhaemoglobin, यानी ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाने में, यानी कि ग्राफ को किधर ले जाने में, राइट साइड में शिफ्ट करने के लिए कौन कौन से फैक्टर रेस्पॉन्सिबल है। ठीक है, तो देखते हैं अपन कौन कौन से रेस्पॉन्सिबल है। ये कह रहा है लेफ्ट में कब आएगा, और लेफ्ट कौन सी सरफेस पर होता है, एल्वियोलर सरफेस पे, लंग्स और ब्लड, ब्लड कैपिलरीज के बीच में जहां पर एसोसिएशन होता है।
तो हाई PO2 होता है बिल्कुल, लेसर एच एन कंसंट्रेशन बिल्कुल सही बात है। हाई PO2 नहीं, CO2 नहीं, CO2 कभी भी आपको पता है ना, PCO2 partial pressure of carbon dioxide वो एल्वियोलाई में कम होता है, कितना होता है 40 होता है, और ऑक्सीजन कितना होता है 104 होता है पार्शियल प्रेशर, तो ये गलत हो गया। लो PO2 बिल्कुल नहीं है, एल्वियोलाई में ऑक्सीजन को अटैच करना है तो PO2 तो हाई चाहिए आपको, ये गलत हो गया। हाई PO2 बिल्कुल सही बोल रहा है, लो CO2 बिल्कुल सही है, HN कंसंट्रेशन लेसर कमी होगी, जब CO2 कम होगा तो HN कंसंट्रेशन भी कम होगी, एंड लो टेम्परेचर बिल्कुल एल्वियोलाई का टेम्परेचर क्या होता है लो होता है, क्योंकि यहाँ मेटाबॉलिक रेट कम होती है और टिश्यू सरफेस का क्या होता है टेम्परेचर ज्यादा होता है because of higher metabolic rate. Okay, तो ये वाला करेक्ट हो गया आपका आंसर थर्ड। फोर्थ वाला क्या है, high PO2 low high H N, H N concentration तो क्या होगी कम होगी, क्योंकि रीजन क्या है जब CO2 ज्यादा है तो तब ये ज्यादा हो सकती है, लेकिन CO2 यहाँ पर क्या आ रही है कम आ रही है, इस वजह से एच आयन कंसंट्रेशन भी कम होगा। ठीक है, तो ये गलत हो गया फोर्थ वाला, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया बेटा थर्ड। ये ग्राफ को लेफ्ट साइड में शिफ्ट करेगा। नेक्स्ट चलिए अगला क्वेश्चन लीजिए 129। 129 में देखो एक डायग्राम दिया हुआ है, इस डायग्राम को देखकर आपको स्ट्रक्चर बतानी कौन सी क्या है। ठीक है, जैसे ए दिया हुआ है, ये मेल रिप्रोडक्टिव का डायग्राम दिया हुआ है आपके सामने, है ना, पार्ट ए बी की आपको बताना है। ए की अगर बात करें तो ए कौन आ गई, वासा डिफरेंस आ गई, ये रही वासा डिफरेंस, ये भी वासा डिफरेंस, ये यूरेटर कट करो, यूरेटर कट करो, दो ऑप्शन उड़ गए, पहला और तीसरा लो, दूसरा, दूसरा कौन सा आ गया, यहाँ पर कौन सी ग्लैंड दिख रही है आपको, ये वाली जो ग्लैंड दिख रही है वो सेमिनल वेसाइकल है। देखो इसके अंदर सेमिनल वेसाइकल इसमें भी है, इसमें भी है, बिल्कुल सही बात है, ये आ गया सेमिनल वेसाइकल। सी आ जाओ प्रोस्टेट, सी किसमें आ रही है प्रोस्टेट, ये देखो ये भी प्रोस्टेट आ रहा है, और इधर बल्बोयूरेथ्रल, ये गलत हो गया यहाँ से, ये सही है। डी आ जाओ, ये आगे बल्बोयूरेथ्रल, ये बल्बोयूरेथ्रल, ठीक है, इधर वाला ये गलत हो गया पूरा का पूरा, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया थर्ड। स्ट्रक्चर को देख के आपको बताना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन लीजिए, क्वेश्चन नंबर 130। यहां पर एक डायग्राम दे रखा है आपको, है ना, और इसमें से आपको लेना है, क्लियर, कि ये डायग्राम किसका आइडेंटिफाई करना था। आपको पता ही है पोरीफेरा का क्वेश्चन है, पोरीफेरा के अंदर तीन डायग्राम दे रखे हैं, यू स्पॉन्जिया दे रखा है, बात स्पंज दे रखा है ना, स्पॉन्जिला दे रखा है ना, साइकन वगैरह सब दे रखा है। ये जो डायग्राम है वो आप बहुत अच्छे से पहचान सकते हो, बहुत सिंपल तरीके से आप पहचान सकते हो। कौन सा डायग्राम है आप देख लीजिए, एनसीईआरटी का बना हुआ डायग्राम है, कुछ दिमाग लगाना ही नहीं है आपको। कौन सा है ये देख लीजिए आप, फटाफट देख लीजिए, बहुत सिंपल है। ऐसे क्वेश्चन तो गिफ्टेड होते हैं अपने लिए। बस आ गया, चले आगे बढ़े, साइकिल। नेक्स्ट निकाल लिया होगा आपने, मैं बीच में पानी पीने लग गया था यार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए।
हाँ जी, अगला क्वेश्चन देखिए 131। अब यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स, ये आ गया आपके किसके, एम्ब्रायोलॉजी में से, किसमें से आ गया, एम्ब्रायोलॉजी में से। अब आपको उसको फिल इन द ब्लैंक्स करना है, ठीक है। जाइगोट डिवाइड, अपन को पता है जाइगोट बन गया, ये डिवाइड होता है from which is implanted. Zygote divide होगा तो क्या बनेगा, मोरुला, फिर बनेगा ब्लास्टुला, फिर बनेगी ब्लास्टोसिस्ट। तो अपन को बताइए पहले स्ट्रक्चर कौन सी बन जाएगी, ब्लास्टोसिस्ट। तो ब्लास्टोसिस्ट ही तो इम्प्लांट होती है, ये तो यहाँ पर लिख देता हूं मैं ब्लास्टोसिस्ट। अब ब्लास्टोसिस्ट मोरुला ये गलत हो गया, ये ब्लास्टोसिस्ट है, ये ब्लास्टोसिस्ट, ये बिल्कुल सही बात है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा देते हैं, the structure which provide vascular connection between foetus and uterus is called. क्या बात है, यानी कि ये तो प्लेसेंटा आ गया सीधा सीधा, मदर और फीटस के बीच का कनेक्शन पूछ रहा दिया गया कौन सा, प्लेसेंटा। चलिए अगला लेते हैं कौन सा है, सब में प्लेसेंटा। देखो इतना इजी दे रखा है, मतलब इजी क्वेश्चन की जो ऑप्शन है वो इजी नहीं है, वो तो कंफ्यूज करने वाले, एक ही कटा है अभी तक तो, बाकी तीनों सेम हो रहे हैं। देखो आप, ये प्लेसेंटा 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 सारे सेम हो रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन लीजिए आप, नेक्स्ट वाला। नेक्स्ट वाला जब आप लोगे तो आप देखोगे इसके अंदर कुछ और पूछा जा रहा है कि इनर सेल मास, बिल्कुल सही बात है, contain certain cells are called. Inner cell mass जो होता है, जो कंप्लीट एम्ब्रायो बनाता है, डेफिनेटली उनको अपन स्टेम सेल बोलते हैं। देख लो सब में स्टेम सारे मिलवा रहा है अपन सही। देखो ये टाइम की बैंड बजाने में लगा हुआ है। चलिए साहब आगे बढ़ते हैं। Next, by the end of most of the major organs are formed, example limbs, external genitalia, all well. ये कह रहा है कि जो कौन सा मंथ एंड होने के बाद में सारे के सारे आपके क्या हो जाएंगे, मोस्ट ऑफ ऑर्गन डेवलप हो जाएंगे। The end of first trimester, first trimester का मतलब होता है थर्ड मंथ एंड हो गया, यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर आएगा यहाँ पर, ये सारे मेजर डेवलप हो जाते हैं। इसमें देख लो ये उड़ गया अब आपके कौन सा, ये वाला, अब तो भी ओवर रच गया, पूरे मिलवाएगा वो आपसे। देखो इमीडिएटली आफ्टर इंप्लांटेशन, इंप्लांटेशन होने के बाद में differentiate into the outer layer called ecto and inner layer is called endo. बाद में वो कौन सी सेल होती है जो एक्टो और एंडोडर्म बनाती है और उससे पूरा ऑर्गेनिज्म बनता है। तो अपन को पता है एक्टो और एंडो बनाने का काम होता है किसका, इनर सेल मास का। ये आ गया कौन सा, इनर सेल मास। क्लियर, इधर आ गया ट्रोफोब्लास्ट, ये गलत हो गया, ठीक है आपके ये भी हट गया, करेक्ट आंसर आ गया फोर। ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं वो टाइम की बैंड बजाते हैं अच्छी खासी, पूरे पांचों मिलवाए अपन से, देखो आप, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो आपको ये भी पैटर्न दिया है कि कभी कभी इतने परेशान भी करते हैं क्वेश्चन ऐसे, कभी इजी होते हैं तो कभी परेशान वाला भी आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए 132। इसमें देखो निम्न से कितना अप, बिना अपवाद के, विदाउट एनी एक्सेप्शन कितने सही है, ध्यान रखें कोई एक्सेप्शन नहीं होना चाहिए जो आप, विदाउट एनी एक्सेप्शन। ये कह रहा है मैमल्स आर विविपेरस, नहीं भाई सारे मैमल्स विविपेरस नहीं होते। एक इसके अंदर आपको पता है प्लेट जो होता है ऑर्निथोरिंकस है ना, प्लेटिपस जो कहता है ओविपेरस होता है, इसलिए ये भी गलत हो गया। Next, internal fertilization found in fishes, fishes के अंदर ये विदाउट एक्सेप्शन पूछ रहा है, ध्यान रखना, ऐसा नहीं आप फिश सर फिश में तो इंटरनल होता है, ये किसी में एक्सटर्नल होता है, हाँ बात सही है, लेकिन कोई एक्सेप्शन नहीं होना चाहिए। क्या सारी फिशेज इंटरनल इंटरनल फर्टिलाइजेशन करती है ना, कुछ एक्सटर्नल भी करती है सर, तो इसलिए ये गलत हो गया। इसका मतलब इसमें एक्सेप्शन है, इंटरनल भी है एक्सटर्नल भी है, ये गलत हो गया। Ectoderm gives rise to the complete nervous system, ये आ गया। फिर देखो एक्टोडर्म कंप्लीट नर्वस सिस्टम की बात आ रही है, कंप्लीट नर्वस सिस्टम नहीं हो सकता क्योंकि एक ऐसी सेल है जिसका नाम है माइक्रोग्लाया सेल, याद है माइक्रोग्लाया सेल। इस सेल का जो ओरिजिन होता है वो आपको बहुत अच्छे से बताया किससे होता है, मेसोडर्म से होता है, जो फेगोसाइटिक सेल होती है, ठीक है ना। बाकी सारी सेल किससे होती है, एक्टो से, ये मेसोडर्मल है, ये सारी की सारी एक्टो से नहीं होती। ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, यानी आंसर हो गया कोई भी इनमें से करेक्ट नहीं है, बोले तो जीरो आंसर जाएगा इसका, किसको, जीरो। ओके साहब, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन टफ माने जाते हैं, ये टफ क्वेश्चन की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन लीजिए 133। अब आइए इसके अंदर आप देख लीजिए सारी की सारी चीजें आपको मेंशन कर रखी है, है ना। होमोलोगस, ये इवोल्यूशन का आ गया भाई, होमोलोगस और एनालोगस, इसमें से आपको पहचानना कौन सा होमोलोगस है और कौन सा एनालोगस है, ठीक है ना। अब देखिए आप कौन कौन से होमोलोगस है और कौन से एनालोगस है। ये पहला कह रहा है स्वीट पोटैटो एंड पोटैटो, ये एक है यहाँ तक हो, ये एक है इतना, स्वीट पोटैटो एंड पोटैटो यानी शकरकंद और आलू की बात कर रहा है ये, है ना। तो इसकी बात करें तो ये वाला जो आता है वो किसके अंदर आ जाएगा आपके, ये आ जाएगा अपने किसमें, पहला कैसा दिया होमोलोगस, ये एनालोगस के अंदर आ जाएगा। कौन सा वाला, फर्स्ट वाला, ये आ गया समरूप में आ जाएगा, ये समरूप में आ जाएगा, फर्स्ट वाला समरूप होगा। चलिए ये आ गया समरूप के अंदर, एक आ गया, ठीक है। दूसरा दिया example eyes of octopus and birds, ये आ गया ऑक्टोपस की आंखें और ये सारी चीजें, ये चीजें किसके अंदर आ जाएगी, ये भी आपके समरूप के अंदर आ जाएगी, बोले तो एनालोगस के अंदर आ जाएगी, ठीक है। अगली बात, तीसरा है पेंगुइन और डॉल्फिन के flipper, flipper of penguin and dolphins, ये किसके अंदर आ जाएंगे आपके, ये भी आपके किसके अंदर आएंगे, इसके अंदर आएंगे, किसमें, ये तीनों। तो आप देख लो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों की अगर बात करें अपन, ये कौन सा आ गया एनालोगस, ये कौन सा आ गया एनालोगस, ये कौन सा आ गया एनालोगस, ठीक है, ये आ गया। अब लेते हैं नेक्स्ट, विभिन्न कशेरुकों का हृदय, हृदय जितने भी हार्ट जो होते हैं, यानी ये लिखा हुआ हार्ट ऑफ डिफरेंट, ये किसके अंदर आ जाएगा, होमोलोगस के अंदर आ जाएगा। तो ये आ गया कौन सा, होमोलोगस। फिर वेल, बैट, चीता, इनके फोर लिम्स, ये भी किसमें आते हैं, होमोलोगस में आते हैं, तो ये भी इसमें होमोलोगस। तो करेक्ट आंसर हो गया कौन सा, सेकंड। ये आ गया क्वेश्चन किससे, आपके इवोल्यूशन से। चलिए साहब नेक्स्ट आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन लीजिए। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया इसका, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन 134, इसमें देखिए आपको कुछ सेंटेंस दिए हुए, उनमें से आपको करेक्ट स्टेटमेंट को सेलेक्ट करना है, सही कितना है इसमें से, ठीक है। All salivary glands are situated inside of the buccal cavity, कभी नहीं हो सकता, कौन सी होती है, आउटसाइड होती है, ठीक है ना। All salivary glands are situated inside, तो ये तो बिल्कुल ही गलत है।
Liver is the largest digestive gland, बिल्कुल सही है। Hepatic duct arise not arise from the gall bladder, बिल्कुल सही बात है। गॉल ब्लैडर से हेपेटिक डक्ट नहीं आती है, हेपेटिक डक्ट कहां से आती है? लीवर से आती है। गॉल ब्लैडर से कौन आती है? सिस्टिक डक्ट आती है, ठीक है, ये बिल्कुल सही हो गया। ये भी sphincter of Oddi can regulate the release of pancreatic and bile duct in duodenum, बिल्कुल सही बात है। जो स्फिंक्टर ऑफ ओडाई है वो बाइल डक्ट, बाइल डक्ट यानी कॉमन बाइल डक्ट का जो सीक्रेशन आ रहा है उसकी बात कर रहा है, और पेनक्रियाटिक जो पेनक्रियास से आ रहा है द डुओडिनम आने से रोक लेता है। ये बिल्कुल क्या हो गया, सही हो गया, ठीक है। तो ये दोनों सही है तीनों, और ये गलत है। तो A is wrong, B C D are right. तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, थर्ड, बी सी डी। पहला वाला गलत है, इसे गलत मत कर देना आपको कि can regulate the release of pancreatic and bile duct. Bile duct का मतलब यहाँ पर कॉमन बाइल डक्ट से जो आ रहा है वो क्या रहता है, वो भी तो इसी में मिक्स हो रहा है, उसके बाद में डुओडिनम में जाएगा। चलिए साहब, करेक्ट आंसर हो गया कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, क्वेश्चन नंबर 135। इसमें आपने लिखा है, ये आ गया रिप्रोडक्टिव हेल्थ से आया है क्वेश्चन, है ना। Following can not be considered, which of the following can not be considered as the benefit of health. Health के बेनिफिट से कोई लेना देना नहीं है इसको, आपको ये पता करना है। तो पहला दे रहा है, अगर मान लो इंक्रीज मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, अगर किसी सोसाइटी के अंदर, है ना, मदर की जो डेथ है, मदर मोर्टेलिटी का मतलब मदर डेथ ज्यादा हो रही है, तो क्या वो सोसाइटी हेल्दी है या अनहेल्दी? अनहेल्दी यानी कोई बेनिफिट है या लॉस है? ये तो लॉस ही है कि हमारे मेडिकल साइंस जो है वो उसको रेगुलेट नहीं कर पा रही, ये हमारा ड्रॉबैक है, इसलिए ये गलत हो गया। ये बेनिफिट थोड़ी है, ये तो लॉस हो रहा है। Increase infant, infant, infant mortality rate, यानी कि बच्चा पैदा होते ही एक साल के अंदर अंदर मर जा रहा है, यानी वो भी अच्छी बात नहीं, ये भी मेडिकल की डेफिशिएंसी आ रही है यहाँ पर, हेल्थ स्टेटस प्रॉपर नहीं आ रहा। इंक्रीज एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी, बिल्कुल सही बात है, हमें बेनिफिट कब होगा, जब एफिशिएंसी अच्छी होगी तो प्रोडक्टिविटी ज्यादा होगी, ठीक है। इकोनॉमिक की प्रॉस्पेरिटी, ज्यादा पैसा आएगा तो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी होगी, यानी कि आर्थिक रूप से अपन ज्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे। तो सी और डी इसमें क्या है, करेक्ट है, और ए और बी दोनों क्या है इसमें गलत है। कैन not be consider, तो ए और B are not consider as a benefits. Okay, चलिए साहब, ये आपके सेक्शन ए कंप्लीट हो जाता है बच्चों। अब शुरू कर रहे हैं अपन सेक्शन बी। 35 क्वेश्चन हो गए, अब आपके 15 क्वेश्चन आएंगे वो सेक्शन बी से आएंगे। चलिए आप, ये सेक्शन बी शुरू हो गया और इसमें पहला ही क्वेश्चन आ गया, देख लो आपको कहां से आया ये, ये आ गया एनिमल ब्रीडिंग में से आ गया आपके क्वेश्चन, वो बिल्कुल जो लास्ट वाला चैप्टर है जूलॉजी का। अंत्य प्रजनन के लिए क्या चीजें सही है? अंत्य प्रजनन का मतलब यहां पर होता है, एक मिनट, ये वाला क्वेश्चन वापस देखिए प्लीज, है ना। ये लिखा हुआ है स्ट्रेटजीज स्टेप्स फॉर इनब्रीडिंग, यानी कि कौन कौन से जो स्टेप अपन इनब्रीडिंग में यूज करते हैं। सबसे पहले अपन इनब्रीडिंग कराने के लिए क्या करना पड़ता है, अपन को पता है इनब्रीडिंग कराने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, सुपीरियर मेल और सुपीरियर फीमेल को आइडेंटिफाई करेंगे जो अच्छी ब्रीड की हो। तो पहला काम तो हम सेम ब्रीड की होनी चाहिए, क्योंकि इनब्रीडिंग करा रहे हैं, आउटब्रीडिंग नहीं कराना अपन। तो सेम ब्रीड की मेल और फीमेल को आपने क्या कर दिया, आइडेंटिफाई। तो पहला स्टेप तो ये करेंगे हम। उसके बाद उनको आपस में क्या करेंगे, मैटिंग कराएंगे। सेकंड स्टेप उनका मैटिंग कराएंगे। थर्ड, अब जो उनसे बच्चे पैदा होंगे, जो उनकी प्रोजेनी होगी, उसको अपन इवोलेट करेंगे और आइडेंटिफाई करेंगे कौन सा इनमें सुपीरियर है और कौन सा इसमें इंफीरियर। तो सुपीरियर वालों को सेलेक्ट कर देंगे, ये हो गया स्टेप नंबर थर्ड। और फोर्थ, और जो सुपीरियर हमने सेलेक्ट किया उसको फर्दर मैटिंग के लिए ले जाएंगे, फॉर फर्दर मैटिंग। तो स्टेप बिल्कुल सेम लिखे हुए as it is, first second third fourth, देख लो आप, फर्स्ट सेकंड करेक्ट आंसर हो गया सेकंड, बिल्कुल सीधे लिखे, फर्स्ट स्टेप होगा, फिर सेकंड होगा, फिर थर्ड होगा, फिर फोर्थ। आपको स्टेप में सीक्वेंस में एडजस्ट करना है इसको, तो करेक्ट आंसर हो गया इसका सेकंड। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये आया क्वेश्चन इकाइनोडर्मेटा, है ना, क्योंकि सेक्शन ए और बी में क्वेश्चंस आपको पता है कुछ एक टॉपिक के सेम आते हैं, इसलिए ऐसे ही पैटर्न सेट किया गया है कि कुछ टॉपिक जो ए में आए क्वेश्चन सेम उसी टॉपिक के क्वेश्चंस आपको बी सेक्शन में मिलते हैं NEET के अंदर, ठीक है ना। चलिए साहब, इकाइनोडर्मेट का सर्वाधिक विशिष्ट लक्षण, यानी ये बोल रहा है इकाइनोडर्मेटा का सबसे आइडियल कैरेक्टर कौन सा है। तो आपको बहुत अच्छे से रट रखा होगा कि water vascular system is the most ideal character of Echinodermata and excretory system is absolutely absent in Echinodermata, ठीक है। तो डेवलपमेंट ऑफ इनडायरेक्ट ये तो सभी में ही होता है, ठीक है ना, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। टू टाइप्स ऑफ सिमेट्री बिल्कुल इन लाइफ साइकिल, ये भी एक आइडियल कैरेक्टर है। मोस्ट डिस्टिंक्टिव पूछा, most distinctive two type of symmetry, एक लार्वा और एडल्ट स्टेज की बात कर रहा है। एब्सेंस ऑफ एक्सक्रीटरी सिस्टम, ये भी एक कैरेक्टर है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये भी शानदार कैरेक्टर आता है, लेकिन आपको मोस्ट वर्ड पे जाना है क्योंकि ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, तीनों ऑप्शन में तीनों कैरेक्टर आपको इकाइनोडर्मेटा मिलेंगे, लेकिन मोस्ट डिस्टिंक्टिव जो आइडियल कैरेक्टर है वो किसे कंसिडर किया है, वाटर वास्कुलर। तो करेक्ट आंसर डियर फोर होगा, गलती मत करना, ठीक है। चलिए साहब नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट करें इसे आप, क्योंकि तीन ऑप्शन सही जा रहे हैं इसके, लेकिन मोस्ट आइडियल जो आंसर है वो फोर होगा। अगला क्वेश्चन 137। अब आ जाइए वापिस आप रेस्पिरेटरी सिस्टम में से उठा लिया, देखो इन्होंने क्या दिया है, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, यानी कि मैं बात करूं I R V and TV plus tidal volume TV plus expiratory reserve volume, ये तीन आ गए, तीनों जोड़ते दिमाग में एक ही आता है, वाइटल कैपेसिटी की बात हो रही है, नहीं हो रही क्या? ये वाइटल कैपेसिटी साफ दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब ये कह रहा है इनके बराबर कौन सा सेम हो जाएगा, ये आपको ऐड करके देखना है कि कौन सा सेम हो जाएगा। तो इसमें आप देखो अगर मैं इन दोनों को जोड़ूं तो ये हो जाता है inspiratory capacity IC plus ERV. ये नहीं बैठ रहा है क्या? देख लो, बैठा लो आप। ये देखो अभी inspiratory capacity IC plus expiratory reserve volume कौन सा होगा? ईआरवी। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? थर्ड। बाकी कोई मैच करेगा ही नहीं आपके। देखो आईसी फिर एफआरसी ले रहा है, नहीं बैठेगा। इधर आईसी फिर रेजिडुअल वॉल्यूम रहा है तो नहीं बैठेगा। फिर टोटल लंग कैपेसिटी में एफआरसी माइनस कर रहा है, बैठेगा नहीं बिल्कुल। तो कोई भी आंसर सेट नहीं हो पाएगा आपको करोगे ना। तो इन दोनों की वैल्यू क्या आ जाएगी? सेम, क्योंकि इन दोनों का मिक्सर ये हो गया और ये इंडिविजुअल है ही है, ठीक है। ऐसे अपन निकालते हैं खूब सारे, तो करेक्ट आंसर हो गया थर्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 139। इसमें देखो आप वापस ये मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन का आया क्वेश्चन। इसमें लिखा हुआ है कि ए से डी तक पढ़िए और दोनों में जो सही है वो सही सेलेक्ट कीजिए, यानी आपको correct, both are correct, contain both correct statement, दोनों स्टेटमेंट जो सही हो उनको आपको कोई दो स्टेटमेंट को सेलेक्ट करना है, वो जो सही हो बिल्कुल आपके, ठीक है ना। अब कौन कौन से स्टेटमेंट सही है वो अपन को आइडेंटिफाई करने हैं सब। ओके, चलिए ये कह रहा है Z line present the centre of light band. मैं यहाँ पे बना देता हूँ, ये लो ये लो, ये पूरा ही बना दिया। ये जेड लाइन है, ये कह रहा है ये जो जेड वन है ये जेड टू है, ये कह रहा है सेंटर ऑफ लाइट बैंड। ये कौन सा बैंड है, लाइट है या डार्क है, ये आप पूछ रहा है। Z line represent centre of light band, बिल्कुल सही बात है, ये लाइट बैंड के अंदर ही तो है। डार्क बैंड तो कहाँ रह गया, बीच में रह गया, जहां पर मायोसिन और एक्टिन और मायोसिन जो क्रॉस करते हैं इस जगह पर होगा ना डार्क बैंड, बाकी तो सारा क्या है लाइट बैंड ही है ये, बिल्कुल सही है। Thin filament firmly attach to the M line, ये थिन फिलामेंट है, ये एक्टिन जो होते हैं वो थिन फिलामेंट, वो एम लाइन से नहीं जुड़ते, वो जुड़ते हैं जेड लाइन से। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है एम लाइन, ये गलत हो गया क्योंकि एक्टिन हमेशा किससे जुड़ता है जेड लाइन से, और मायोसिन जुड़ता है एम लाइन से, तो ये गलत हो गया। चलिए नेक्स्ट आइए, the central part of the thick filament, ये आ गया central part of the thick filament not overlapped by thin filament is called H band. ध्यान रखिएगा यहाँ पर ये एच बैंड नहीं, एच, एच जोन आता है, जेड बैंड नहीं होता है, क्या होता है एच जोन होता है, इसलिए ये भी गलत है। नेक्स्ट लाइट बैंड, ये light band contain only thin filament, बिल्कुल जी, लाइट बैंड तो ओनली क्या होता है, बिल्कुल सही बात है। अब इसमें से क्या पूछा है, करेक्ट पूछा है या इनकरेक्ट पूछा है, वो आप आंसर निकाल लीजिए, ठीक है ना। तो इसमें इस तरह से देख लीजिए आप, ओके। तो क्या क्या करेक्ट है इसमें से भाई, ए एंड डी करेक्ट है बस, और क्या है, सीधी सी बात है, both are correct statement, A and D. चलिए साहब A and D are correct, तो करेक्ट आंसर हो गया कौन सा, फर्स्ट हो गया। ओके, तो 139 का आंसर हो गया आपके फर्स्ट।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, थोड़ा पानी पी लेता हूँ यार। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अपन, ये लो 140, एक गर्भवती महिला के प्रसव को, ये आ गया किससे आपके, उसमें से आ गया रिप्रोडक्टिव सिस्टम में से भी आ गया। एक मिनट, ये क्या हो गया, ये आ गया, ये आ गया आपके एक गर्भवती महिला के, ठीक है, ये रिप्रोडक्टिव से आ गया, रिप्रोडक्टिव भी है और एंडोक्राइन दोनों का मिक्स ही होता है, आपको पता ही है। Is inducted to doctor delivery of the pregnant. अगर मान लो किसी फीमेल के अंदर डिलीवरी के अंदर प्रॉब्लम आ रही है तो डॉक्टर वहां पर उसको यूट्रस मसल के अंदर कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए बेसिकली बाहर से हार्मोन देता है जो ड्रिप के अंदर लगा के दिया जाता है, तो सारे माइल्ड कॉन्ट्रैक्शन आना शुरू हो जाते हैं किसमें, यूट्रस के अंदर स्मूथ मसल में, ताकि पार्चुरेशन हो सके। उसलिए कौन सा हार्मोन का वो यूज करता है, तो आप सभी को पता है वो हार्मोन कौन सा होता है, ऑक्सीटोसिन। इसको इसलिए तो उसको बोलते हैं बर्थ हार्मोन। क्या बोलते हैं, बर्थ हार्मोन या पार्चुरेशन हार्मोन। ठीक क्लियर? तो करेक्ट आंसर हो गया कौन सा, फोर्थ आंसर है। ये दोनों से मिक्स है, रिप्रोडक्टिव से भी है एज वेल एज उससे भी है, दोनों से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, तो 140 का आंसर आपको पता चल गया कितना, 4 होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, क्वेश्चन नंबर 141। इस 141 को जेनेटिक्स का क्वेश्चन है, पेडिग्री का क्वेश्चन है, और पेडिग्री चार्ट बहुत इजी होते हैं, आपको बहुत अच्छे से पता है। पेडिग्री चार्ट से क्वेश्चन निकालना बहुत आसान होता है। कैसे देखो क्या दर्शा रहा है, ये पूछ रहा है, ये लिख रहा है यहाँ पर देखो आप, ये जो डॉटर है, ये इसके जो फर्स्ट प्रोजेनी है, ये दोनों इफेक्टेड है। और आप ये सोचो कि ये दोनों इफेक्टेड और पेरेंट्स नॉर्मल है, इसका मतलब कोई भी डोमिनेंट कैरेक्टर यहां पर नहीं आ रहा है। अगर पेरेंट्स में से एक भी इफेक्टेड होता है तो डोमिनेंट कैरेक्टर आता है। यहाँ पेरेंट्स बिल्कुल क्या नॉर्मल है और बच्चे क्या आ रहे हैं यहाँ पर इफेक्टेड आ रहे हैं, इसका मतलब ये सीधी सी बात है, ये ऑटोसोमल डोमिनेंट कैरेक्टर को कभी नहीं दर्शा सकता। तो पहला ऑप्शन तो यहीं से उड़ गया, डोमिनेंट तो है ही नहीं, ठीक है। दूसरा ये आप यहां पर दूसरी चीज देखोगे आप कि यहां पर जो फीमेल है, है ना, फीमेल है जो कैरी कर रही है यहां से, यानी यहां से कोई कैरी करने की कोई बात है ही नहीं, क्योंकि सेक्स लिंक तो ये बात रही नहीं, ठीक है ना। और रेसेसिव तो ये है, लेकिन सेक्स लिंक डिसीज जो हीमोफीलिया वो तो इसमें बिल्कुल कंसिडर होता ही नहीं है, हीमोफीलिया में ऐसी पेडिग्री चार्ट बनता ही नहीं है। थर्ड आइए, थर्ड जो है आप देख रहे हो यहां पर जो फीमेल है ये कैरियर फॉर्म में इफेक्टेड आई है, ठीक है ना। Infected sex link inborn line phenylketonuria, और फिनाइल कीटोनूरिया इसका बिल्कुल भी कैरेक्टर शो नहीं कर रहा है ये, क्योंकि फिनाइल कीटोनूरिया इसमें इस तरह की पेडिग्री शो करता ही नहीं है, ठीक है ना। जेनेटिक डिसऑर्डर जो होता है सेक्स लिंक्ड इनबॉर्न, आगे बात तो सेक्स लिंक्ड है ही नहीं, वो बात ही खत्म हो गई। अगली बात आता है inheritance condition sickle cell anaemia and autosomal recessive. ये ऑटोसोमल रेसेसिव ट्रेट को शो करता है। ये देखो ऑटोसोमल डोमिनेंट ये उड़ गया, ठीक है ना, यहाँ पर सेक्स लिंक आ गया ये उड़ गया, यहाँ पर वापस सेक्स लिंक्ड आ गया ये उड़ गया, तो ये ऑटोसोमल को शो करेगा। तो ऑटोसोमल में आपके पास ऑप्शन कितने बनते हैं, केवल एक ही बचता है, देखो यार ऑटोसोमल रेसेसिव, और कोई ऑप्शन ही नहीं बचता है, इसलिए दिमाग लगाने की ज्यादा जरूरत ही नहीं बची। यहाँ पर ये क्या देख रहा, ये लीजिए सर, करेक्ट आंसर आ गया कौन सा, फोर, क्योंकि पेरेंट्स बिल्कुल नॉर्मल है और चाइल्ड क्या और अफेक्टेड, ये कभी पॉसिबल नहीं, ये तब हो जाता है, यहाँ में एक भी इफेक्टेड होता तो ये डोमिनेंट आंसर चला जाता, लेकिन एक भी इफेक्टेड नहीं है इसलिए डोमिनेंट नहीं जाएगा। क्लियर? चलिए सब, तो करेक्ट आंसर हो गया फोर। कैटेगरी के क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं, ध्यान रखिएगा। आप देख के ऑप्शन सेलेक्ट कर लो, ये डोमिनेंट है या रेसेसिव। इधर मेरे को पता चल गया ये रेसेसिव कैरेक्टर है तो मैं डोमिनेंट वाला ऑप्शन हटा दिए। फिर मैं लिख दिया सेक्स लिंक्ड है या ऑटोसोमल है, कैसा भी है, तो ऑटोसोमल है तो सेक्स लिंक्ड वाले उड़ा दिए, तो तीन ऑप्शन ऐसे उड़ गए मेरे, एक मिनट नहीं लगा देखो। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन 142 क्वेश्चन देखिए, ये आपके काफी मिक्स किया हुआ क्वेश्चन है, एक्सक्रीटरी का, सर्कुलेटरी का, काफी अलग अलग है, इम्यूनो बी लिम्फोसाइट यानी कि उसका भी आ गया आपका ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज का भी काफी मिक्सचर सेंटेंसेस है इसमें, देखिए आप काफी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी इसको। ये कह रहा है कि अंग प्रत्यारोपण यानी कि ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन क्या है, ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में आप पढ़े और सही का चुनाव कीजिए, इसमें से क्या सही है और क्या गलत है ये आपको पता लगाना ऑर्गन ट्रांसप्लांट में से भाई, ठीक है। चलिए अब ऑर्गन ट्रांसप्लांट की अपन लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि B lymphocyte and antibodies are responsible for the graft rejection. हमें पता है कि जो ग्राफ्ट रिजेक्शन के लिए रेस्पॉन्सिबल है वो टी लिम्फोसाइट है, तो पहला तो ये उड़ गया। सीएमआई कौन, सीएमआई सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी। दूसरा cell mediated immunity is responsible तो graft for rejection of graft, बिल्कुल सही बात है, सीएमआई रिस्पॉन्सिबल है, एएमआई नहीं है। Even if an organ is transplanted is proper, मान लो किसी बंदे में एक ऑर्गन ट्रांसप्लांट कर दिया, मान लो किडनी या heart, recipient may need to take the immunosuppressive for a long time, और बंदे को लाइफ टाइम जिसके किडनी अपन ने या हार्ट या फिर लीवर जो भी इम्प्लांट किया है या ग्राफ्टिंग की है, स्पेशली किडनी की बहुत कॉमन होती है की है, तो उस जिसके अंदर आपने किडनी लगाई उस पेशेंट को जिंदगी भर इम्यूनोसप्रेसिव खानी पड़ेगी, अदरवाइज उसका इम्यून सिस्टम उस ऑर्गन जो ट्रांसप्लांट किया किडनी उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बना देगा, उसे डिस्ट्रॉय कर देगा। तो इम्यूनिटी को कम करने के लिए इम्यूनिटी की जो रिएक्शंस जो सेल्स जनरेट हो रही है, टी हेल्पर टी किलर वगैरह, उनको सप्रेस करने के लिए हम लोग बेसिकली क्या करते हैं, इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग देते हैं ताकि वो बॉडी के अंदर से ग्राफ्ट का रिजेक्शन नहीं हो, रिजेक्शन को प्रिवेंट करना होता है। तो बी और सी दोनों से ये ए गलत है, तो आप समझ सकते हैं क्या पूछ रहा है, सेलेक्ट the correct one, तो कौन सा है, B and C are the proper. D भी है क्या इसमें, एक मिनट डी देखिए, corneal graft is low success rate ना, कॉर्निया ग्राफ्ट की रेट तो सबसे ज्यादा होती है, सबसे Best ग्राफ्ट ही कॉर्निया होता है, क्योंकि कॉर्निया किसी का भी लगा सकते हो आप, क्योंकि उसमें ब्लड सप्लाई नहीं होती, और ब्लड सप्लाई नहीं होती तो ग्राफ्ट रिजेक्शन की कोई पॉसिबिलिटी नहीं होती। Best सक्सेस रेट है, ये लिखा ना यहाँ पर, लो, लो नहीं, well high hundred percent success rate है किसकी, इसकी कॉर्निया ट्रांसप्लांटेशन की। तो ये बिल्कुल गलत हो गया, ये सही हो गया, ये सही हो गया, ये गलत हो गया। करेक्ट पूछ रहा है, बी एंड सी आंसर ले लो आप, ये लो, ये लीजिए। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 143, इसमें देखो आप, ये भी एम्ब्रायोलॉजी का क्वेश्चन है जिसमें हमेशा आते हैं NEET के अंदर 2 से 3 क्वेश्चन आते हैं पूरी एम्ब्रायोलॉजी से आराम से। हमने 3 क्वेश्चन लिए। Choose the correct match with reference to the embryonic stage and development. इसके अंदर आपको इधर डेवलपमेंट का टाइम दिया हुआ है, उधर उसके कैरेक्टर दिए हुए क्या क्या होगा। 3 महीने के पश्चात यानी एंड ऑफ थर्ड मंथ क्या हार्ट इज फॉर्म्ड। आप बहुत अच्छे से जानते हो हार्ट is तो बहुत पहले ही बन जाता है, ये 3 मंथ की जरूरत ही नहीं है, पर 1 मंथ एंड में बन जाता है ना। तो ये बात तो बिल्कुल क्या हो गई, गलत हो गई। First sign of growing foetus, यानी बच्चा जो सबसे पहला क्या पता चलता है जब वो ग्रो करना शुरू कर देता है, है ना। ये साइन अपन को पता कब चलता है, ये सबसे बड़ी बात है। <coughs> तो इसमें देखो आप, first sign of growing foetus, development of limb and digit, limb और डिजिट का यहाँ पर नहीं है, ये ग्रोइंग साइड नहीं है। ग्रोइंग साइड जो होता है वो हार्ट बीट से अपन पता कर लेते हैं कि हार्ट इसका शुरू हुआ है। First movement of the foetus, first movement of the foetus जो शुरू होता है माँ के अंदर, पेट के अंदर जब बच्चा लात मारना शुरू करता है, जिसको अपन फर्स्ट मूवमेंट कहते हैं, वो होता है फिफ्थ मंथ ऑफ प्रेगनेंसी। बिल्कुल सही बात है। यहाँ पर जो है ना डिजिट वगैरह डेवलप नहीं होती, यहाँ पर अगर हार्ट होता तो अपन इसको कंसिडर कर लेते हैं, ये गलत है। By the end of first trimester, first trimester का मतलब होता है तीन का, 3 महीने एंड होने के बाद में body is covered by fine eyelid वगैरह नहीं, ये तो सब सेकंड ट्राइमेस्टर के अंदर बन जाती है सारी चीजें, तो इसमें अपन कंसिडर नहीं करेंगे, तो ये गलत है। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा घर में पहली हलचल यानी पहला मूवमेंट होगा वो 5वें महीने में होता है। करेक्ट आंसर कौन सा हो गया इसका, थर्ड हो गया सब। क्लियर। चलिए साहब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 144। इसमें देखिए आप, आपको कुछ सेंटेंसेस दिए हैं, उसके सामने वो टेक्निक जो होती है एआरटी की, ये एआरटी का क्वेश्चन है, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी का, जो रिप्रोडक्टिव हेल्थ से, इससे हमेशा NEET में 3 क्वेश्चन आते हैं, तीनों हमने लिए अलग अलग पार्ट से। तो select the correct in given option. अब इसमें दे रखा सामने देखो कुछ चीजें दे रखी है जिसको आपको मैच कराना है। पहला है collected gamete and made from the zygote in the laboratory. ये कहते हैं हम पहले लेबोरेटरी के अंदर जो गैमेट को लेकर आते हैं फिर वहां पर उनको फ्यूज कराते हैं, यानी कि टेस्ट ट्यूब बेबी की बात कर रहा है। और टेस्ट ट्यूब बेबी की बात कर रहा है तो आपको बहुत अच्छे से पता है कि टेस्ट ट्यूब बेबी के अंदर कौन सा होता है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन होता है। कौन सा होता है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन और इन वीवो फर्टिलाइजेशन, दो होते हैं ना, तो ये इन विट्रो के अंदर बात कर रहा है, तो इन विट्रो को आप शॉर्ट में लिख सकते हो, तो ये इसका हो गया कौन सा बेटा, सी करेक्ट हो गया, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। इसी को ही शॉर्ट में, इन विवो को शॉर्ट में अपन नहीं लिखेंगे, ध्यान रखिएगा। अगली बात, दूसरा कह रहा है ये जाइगोट और अर्ली एम्ब्रायो, या तो जाइगोट या तो वन सेल स्टेज भी वो जाइगोट बन गई, या 8 ब्लास्टोमियर तक जब तक उसमें क्लीवेज हो रहा है with up to the 8 blastomere is transfer into the, ऐसी कंडीशन में हम उसको ट्रांसफर कहां करेंगे, उसको अपन ट्रांसफर कर देंगे सीधा किसके अंदर, डायरेक्ट फेलोपियन ट्यूब के अंदर, यानी जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर, यानी इसका हो गया आपके कौन सा, ए हो गया। चलिए सी ए, सी ए किसमें आ रहा है, ये देखो आप, सी ए इसमें आ रहा है, ये करेक्ट है। डी ए गलत हो गया, बी ए सी बी गलत हो गया, तो करेक्ट आंसर तो पहले ही आ गया, दो मिलाते ही अपने। और थर्ड वाला कौन सा, जाइगोट मोर देन हो तो हम उसको किसमें शिफ्ट कर देंगे, देख लीजिए आप, थर्ड का बी कौन सा, इंट्रा यूटेराइन, यानी यूट्रस में ट्रांसफर कर देंगे अपन, ठीक है। और विद इन फ्यूजन, ये लिखा fusion of gamete within the female body, female body के अंदर ही फर्टिलाइजेशन होता है, कौन सा हो गया, वीवो हो गया, तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, ये इसका हो गया कौन सा, डी। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया आपके, फर्स्ट। ओके चलिए सर नेक्स्ट अगला लेते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 144 देखिए आप, ये आ गया ईयर का क्वेश्चन है, इसमें लिखा हुआ है name the membrane of internal ear which represent location in scala media and it is responsible generation of nerve impulse. ये कह रहा है स्केला मीडिया के अंदर ये चीज होनी चाहिए जो नर्व इंपल्स जनरेट करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो जैसे आपको पता ही है इस तरह से अपन स्ट्रक्चर बनाते हैं कोक्लिया की, है ना, तो आपको पता है तीन चैम्बर होते हैं इसके अंदर कोक्लिया में, ये देखिए स्केला वेस्टिबुलाई, स्केला मीडिया और स्केला टिम्पेनाई, और इसके अंदर एक मेम्ब्रेन होती है, इसका नाम होता है टेक्टोरियल मेम्ब्रेन होती है ना। ये सारे अलग-अलग पार्ट है, आपको पता ही है, ठीक है, जो एक्शन पोटेंशियल जनरेट करने के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है। ओके, अब अपन बात करते हैं किस तरह से रिजनस मेम्ब्रेन, रिजनस मेम्ब्रेन तो ये आ गई जो स्केला वेस्टिबुलाई और स्केला मीडिया के बीच में, इसको रिजनस बोलते हैं अपन, ये नहीं होगी, रिजनस मेम्ब्रेन तो अलग ही है। बेसिलर मेम्ब्रेन जो किसके बीच में होगी, स्केला मीडिया और स्केला टिम्पेनाई के बीच में, ये भी नहीं हो सकती। टेक्टोरियल मेम्ब्रेन, यस, यहां पर आपको पता है हेयर सेल होती है, और यहां से लिख लो तो स्टीरियोसीलिया, जब वाइब्रेशन आता है तो स्टीरियोसीलिया किससे स्ट्राइक करते हैं, टेक्टोरियल मेम्ब्रेन से। टेक्टोरियल मेम्ब्रेन से स्ट्राइक की वजह से उसके अंदर पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होता है, किसके अंदर, हेड सेल के अंदर। फिर वो हेड सेल जो होती है खुद अपने आप में मॉडिफाइड सेल्स होती है, क्योंकि न्यूरोसेंसरी सेल वो मैसेज को आगे ले जाती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आगे कौन सी, टेक्टोरियल मेम्ब्रेन का, न्यूरोलीमा से कोई लेना देना है ही नहीं, टेक्टोरियल मेम्ब्रेन तो प्रॉपरली रेस्पॉन्सिबल इज टेक्टोरियल। ज्यादातर स्टूडेंट इसमें बेसिलरी का सोचता है, लेकिन ध्यान रखिए basilar is a normal membrane, है ना, it is not a modified membrane. Modified membrane जो है वो ये वाली है, कौन सी, टेक्टोरियल है। चलिए सर, तो करेक्ट आंसर हो गया थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए 146। अब आ गई आर्थ्रोपोडा का क्वेश्चन आया, देखो आप, बॉडी इज अनसेगमेंटेड, तो सेकंड बी सेक्शन है, बी सेक्शन में क्वेश्चन कुछ भी आ सकते हैं, ध्यान रखिएगा आप। बॉडी इज अनसेगमेंटेड, एक मिनट, Body is unsegmented, unsegmented body होनी चाहिए, यानी आर्थ्रोपोडा, एनालिडा और कोर्डेटा तो नहीं होगा क्योंकि इन तीनों की सेगमेंटेड। कैलकेरियस सेल होनी चाहिए ऊपर, ओके। हेड मस्कुलर फिट आते ही समझ में आ गया भाई ये मोलस्का होगा। एंड विसरल हम्प ये भी मोलस्का। These character are found in phylum of Mollusca. इतने सारे क्लू मिल गए, इतने में तो अपन को एक सेकंड का काम है। क्लियर, ये हो गया आंसर इसका कौन सा, फोर, मस्कुलर। ये बॉडी के पार्ट आ गए सारे के सारे, कपूत फपूत, है ना। ओके गाइस, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन लीजिए, क्वेश्चन नंबर 147। इसमें आपको देखो कुछ स्टेटमेंट दिए हुए, उन स्टेटमेंट को आपको सिलेक्ट करना है और आंसर बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है 147 का। ठीक है, अब आप देखिए क्या है, given statement which is incorrect only one, एक ही इनकरेक्ट है, अगला खुद ही कह रहा है कि सारे इनकरेक्ट नहीं है, एक ही है भाई। Tubectomy is the terminal method of male, male के अंदर कब से ट्यूबेक्टोमी होने लगी, वेसेक्टोमी होती है ना, तो ये गलत हो गया, ये गलत हो, पहले एक ही पूछ रहा है, एक ही गलत मिल गया मेरे को, मैं तो आगे देखूँगा ही नहीं, मैं आपकी जगह आगे देखते ही नहीं, क्या कर रहा है, एक ही इनकरेक्ट है, एक ही मिल गया तो मैं आगे क्यों टाइम खराब करूँ मैं। Oral pills prevent ovulation from the ovary, ovary से नहीं करती है, हाँ सॉरी ओवेरी है ना, ओके ओके करेक्ट करेक्ट, बिल्कुल सही है भाई, ओवेरी में से करेगी। Copper ion releasing IUD suppress the motility and fertilizing capacity of sperm, बिल्कुल सही बात है, ये तो सही करता है ना, कॉपर तो क्या करता है, स्पर्म की मोटिलिटी सप्रेस करता है, नो डाउट, सही बात है, ये भी सही है। नेक्स्ट अब क्या पूछ रहा है सेंटेंस के D, condoms are barrier method, बिल्कुल कंडोम तो बैरियर मेथड ही होते हैं, तो ये तीनों सही हो गए, बी सी और डी, ठीक है ना। और ये वाला जो है पहला गलत है, तो स्टेटमेंट ए सी ना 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 ना, स्टेटमेंट ए इज इनकरेक्ट, तो करेक्ट आंसर हो गया कौन सा, फोर। मैंने कहा ना पहला ही दिख रहा है, मैं आगे पढ़ूँगा ही नहीं, तभी तो यहाँ पर ओवरी से अपने ओवुलेशन वाला कर लिया। Oral pills prevent ovulation ovary, बिल्कुल सही है, बिल्कुल परफेक्ट है, वो नेगेटिव फीडबैक के थ्रू होता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए आप, ये आया है 48, 12 जोड़ी असलियां कितनी जोड़ी सत्य है, अच्छा ठीक है, 12 पेयर्स ऑफ रिब्स होती है ना अपने, इसमें से पूछा how many pairs are true ribs. देखो बहुत बहुत कभी सेक्शन बी में बहुत इजी भी क्वेश्चन आ जाते हैं, ये जैसे ही आ गया। ट्रू पेयर्स कितने होते हैं, ट्रू पेयर अपन को पता है 7 ट्रू होती है, 3 फॉल्स होती है, 2 फ्लोटिंग होती है, टोटल 12 ही तो होती है, तो कितनी ट्रू वाली कितनी है, 7 पेयर्स ही है, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, सेकंड। इसलिए सारे क्वेश्चन देखना बहुत जरूरी होता है, पेपर को हमेशा 2 अटेम्प्ट में किया जाता है, फर्स्ट एंड सेकंड तक। फर्स्ट में सारे क्वेश्चन ग्रो थ्रू हो जाए, जो बच गए वो सेकंड अटेम्प्ट में कर लो आप, है ना। चलिए साहब अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन।
149 क्वेश्चन 149 में देखिए, गर्भ रक्ताणु में ऐसा रोग है जिसमें ये कह रहा है इरिथ्रोब्लास्टोफिटेलिस, ये आ गया आपके कौन सा डिजीज से आ गया आपने, ये अपने आ गया ब्लड ग्रुप से आ गया question. Erythroblastofetalis is a disease in which adult have severe, adult में कहां से होगा यार, वो तो फीटस में होगा। फीमेल हैव सीवियर ना, male have foetus have severe anaemia, पहले एनीमिया होता है, उसके बाद बताइए आपको आर एच नेगेटिव वाला, आर एच पॉजिटिव, और इधर हो गया आर एच नेगेटिव, बच्चा जो होगा आर एच पॉजिटिव एंटीबॉडी, और ये सीड बनता है इसके अंदर, आपको बताइए। तो करेक्ट आंसर हो गया कौन सा, फोर। चलिए साहब, पहले बच्चे को क्या होता है, एनीमिया होता है, उसके बाद में जॉन्डिस होता है, फिर मर जाता है वो बच्चा because of R H incompatibility. चलिए साहब नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, ये आ गया एमओआईटी। एमओआईटी आपको बताइए, मल्टीपल ओवुलेशन एम्ब्रायो ट्रांसफर है ना, इस cow is administered hormones to super ovulation. Super ovulation कराते हैं अपन, बहुत सारे ओवम प्रोड्यूस कराते हैं एक ही जगह, इसलिए अपन को क्या देना पड़ता है, एफएसएच लाइक, बिल्कुल एफएसएच लाइक एक्टिविटी अपन को शो करनी पड़ती है। क्योंकि एफएसएच ही क्या करता है, फोलिकल को उसके ओवरी के अंदर स्टिमुलेट करता है, खूब सारे ओवुलेशन एक साथ होते हैं। ऑक्सीटोसिन, कोले, प्रोजेस्ट्रोन ना, एस्ट्रोजन ना, ओनली एफएसएच लाइक। ध्यान रखिएगा यहाँ पे ये भी जरूर ध्यान रखिएगा, वर्ड एफएसएच लिखने से नहीं होता, ओनली एफएसएच लाइक भी होना चाहिए, दोनों वर्ड इंपॉर्टेंट है। ओके, तो करेक्ट आंसर हो गया first. Okay guys, these are the 50 questions of zoology portion. तो सारे क्वेश्चन आपको मैंने एक्सप्लेन कर दिए हैं और आप इनको वापस सॉल्व कीजिएगा। इसी तरह सारे सब्जेक्ट के आप सॉल्व कीजिएगा। ये दंगल फर्स्ट था, दंगल सेकंड में भी सेम क्वेश्चंस आएंगे, अलग-अलग पैटर्न में आएंगे, लेकिन ध्यान रखिए सेक्शन ए और बी में से कुछ क्वेश्चन जो होते हैं सेक्शन ए और बी के जो सेम टॉपिक से लिए जाते हैं, ये लास्ट ईयर NEET में ऐसा देखा गया है, इसलिए हमने वो क्वेश्चन भी क्या रखे हैं, थोड़े से सेम रखे हैं। सेम का मतलब क्वेश्चन सेम नहीं है, मतलब टॉपिक सेम है, क्वेश्चन अलग-अलग बने हुए, अलग-अलग फ्रेम हुए है ना, तो इस चीज का ध्यान रखिए। ओके गाइस, तो Best ऑफ लक, अच्छे से कीजिए और आई होप आपके अच्छे नंबर आते रहेंगे और आप NEET को बहुत शानदार से क्रैक विद गुड रैंक करेंगे। ओके, जय CLC, okay bye bye guys.